Welcome to UPSC वाला स्वागत है आप सभी लोगों का Modern History के हमारे आज के इस सेशन में आज के सेशन में हमें बहुत ही Important Topic पे Discussion या चर्चा करने वाले हैं Topic का टाइटिल आपके सामने है Era of Moderates 1885 to 1909 लेकिन एक कहानी यहां से शुरू नहीं होती है इस कहानी के शुरुआत थोड़ी पीछे से है Late 19th Century में बनने वाली एक बहुत ही ताकतवर संस था जिसने दुनिया की सबसे बड़ी colonial power Britain को उनकी सबसे rich colony इंडिया से जाने पे मजबूर कर दिया नाम था Indian National Congress जानके थोड़ा अजीब भी लगता है और surprise भी होता है कि इस संस्था को Britishers नहीं इंडिया में खुद ही बनने दिया और facilitate भी किया आखिर क्या आया Dufferin के मन में जो उस समय इंडिया में वाइसराय हुआ करता था कि उसने इतनी बड़ी संस्था को बनने दिया और इसके बनने पे कोई रोक नहीं लगाई A.O.Hume जिसने फाउंड किया Indian National Congress को जिसको लेकर सबकी मन में suspicion रहता है In fact, historians आज तक clear नहीं हो पाए हैं कि A.O.Hume actually में किसे favor करने वाला था British governments को या फिर Indians को एक ऐसी personality जो हमेशा suspicion में रहा जिसने Indian National Congress को found किया जिसने आने वाले समय में British government के पैर इंडिया से उखाड दिये आखिर ये संस्था कैसे बन पाई A.O.Hume के बारे में मैं आपको बता दूँ कि वो एक retired bureaucrat था जो 1882 में retire हो गया उसके बाद उसने डफरिन को convince किया कि इंडिया में एक political organization बनाया जाए कई सारे historians का ये मानना है कि A.O.Hume चाहता था कि British government के against में इंडिया में कोई बड़ी uprising ना होने पाए और इसलिए यहाँ पर एक बड़े platform का होना जरूरी है जहां पर लोग जाके अपने मन की भड़ास निकाल सकें वहीं उसके पहले की जो उसकी activities है अगर उसे देखा जाए तो समझ में आता है कि ऐसा कुछ नहीं है कि वो बहुत British government को fair या favor करने वाला individual था रेधर उसकी policies हमेशा Indians के favor में थी जब वो इटावा के administration को समाल रहा था और उसने 1857 के revolt को देखा उसके बाद उसने इटावा के administration को बहुत बहतर करने की कोशिस की इन फैक्ट इटावा का administration एक model बन गया British administration में जिसे follow किया जाना चाहिए था A.O.Hume ने अपने administration में जो भी area उसके पास था उसमें काफी कुछ बहतरी लाई लिटन जुसे इंडिया में एक बहुत ही reactionary Viceray के तौर पे देखा जाता है उसके सबसे prominent critics में A.O.Hume हुआ करते थे और यही कारण है कि कुछ समय के लिए उन्हें उनके पत से हटाया भी गया क्योंकि लिटन A.O.Hume को बिलकुल पसंद नहीं करता था इस तरीके से देखा जाये तो वो Indians की plight को लेकर बहुत ज़ादा concerned हुआ करते थे फिर भी यह विवाद का विशय बना रहता है क्योंकि जो Indian nationalist leaders थे वो A.O.Hume को suspicion की दृष्टी से देखते थे खैर जो कुछ भी हुआ A.O.Hume की personality highly controversial है Despite this controversial personality A.O.Hume ने इंडिया के हिस्टरी में अपना नाम दर्ज किया और भारत में एक बहुत ही ताकतवर संस्था को जन्ब दिया Indian National Congress जब तक आप Indian National Congress को नहीं समझ पाएंगे Moderates के face को समझ पाना possible नहीं होगा लेकिन बात इतने से नहीं बनेगी Indian National Congress Late 19th Century में 1885 में बनने के बाद इंडिया के political atmosphere को इतना ज़्यादा occupy कर लेता है कि हम भूल जाते हैं कि उसके पहले भी कुछ हुआ था क्या Indian National Congress के बनने से पहले भारत में कोई political associations थे ही नहीं क्या उन्होंने British Government के उपर कोई pressure exert ही नहीं किया क्या इसके पहले political sphere में कुछ भी नहीं हुआ अगर हम ऐसा कहते हैं तो उसके पहले हमारे nationalist leaders ने जो efforts किये थे उन efforts की अवहिलना करना होगा और कम से कम ये अपराद मैं तो नहीं करूँगा और इसलिए जरूरी है कि इसके पहले कि आप समझें Indian National Congress के बारे में आपको समझना चाहिए उन associations के बारे में जो political sphere में Indian National Congress से पहले बने जिन्होंनी इंडिया में एक political consciousness generate की और लोगों को तयार किया एक ऐसी बड़ी संस्था से जुड़ने के लिए जो एक colonial power का मोर्चा सभाल सके यहां पर समझे कि Indian National Congress का जो foundation है जब तक आप उसे नहीं समझते हैं तब तक आप नहीं समझ पाते हैं कि moderate phase कैसे evolve हुआ और उसे counter करने के लिए extremist कैसे existence में आए बहुत important part है यूपेसे multiple time इस topic पर question पूछती रही है Indian National Congress Congress ऐसा पहला organized expression रहा Indian National Movement का जहां पर all India scale पर सभी लोग इकठा हुए और हमने British power को British might को challenge किया जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा कि ऐसा नहीं कि Indian National Congress एक ऐसी पहली संस्था थी जिस नहीं British authority को persuade किया कि वो Indian के interest में distance ले बलकि इसके पहले भी कई सारे ऐसे प्रयास हुए थे हां वो प्रयास All India level के नहीं थे और इतने बड़े नहीं थे जिस बड़े सतर पर ये काम Indian National Congress ने किया लेकिन वो क्या थे ये जानना जरूरी है ये जानना इस perspective से भी ज़रूरी है क्योंकि यहां इस topic से UPSC ने question पूछे हुए है यहां से question बहुत ही simple से पूछे जाते है कि इस association के साथ कौन जोड़ा है आप से सीधा नाम पूछा जा सकता है कि हाँ इस association के साथ इन चार में कौन नहीं जोड़ा है यह इन चार में कौन जोड़ा है तो इस nature के question पिछले सालों में पूछे गए हैं UPSC के दवारा देखिए हम समझने वाले हैं इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के बारे में लेकिन उसके पहले हम समझने वाले हैं कि इंडिया नेशनल कॉंग्रेस से पहले ऐसे कौन से political associations थे जो काम कर रहे थे जिन political associations के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं उनमें सबसे पहले आती है Landholders Society जिसे बनाया गया 1837 में उसके बाद हम देखने वाले हैं Bengal British India Society के बारे में या Bengal British Indian Society इस संस्था को बनाया जाता है 1843 में तीसरे नंबर पे देखने की बात आती है British Indian Association को जो actually में इन दोनों ही organizations को merge करके बना दी गई थी. यानि कि Landholders Society of 1837, पैरलली Bengal British India Society of 1843, इन दोनों को merge करके एक नई संस्था, एक नया association, organization 1851 में बनता है, जिसे नाम दिया गया British Indian Association. तो बस आपको यहाँ पे ये बात याद रखनी है, कि Landholders Society और Bengal British India Society, ये दोनों मिलकर ही इस तीसरी संस्था, Bengal या Bengal British India Society, Landholders Society के साथ मिलकर British Indian Association को form करता है, ये बाती अभी दिमाग में बिठा लीजे, क्योंकि इनके बारे में बहुत basic details आपको देने वाला हूँ, सिर्फ उतनी जहां से prelims में question बन सकते हैं और आप उतना कर पाएं, बहुत detail में जाने के जरूत नहीं है, आप हर organization को बहुत detail में पढ़ सकते हैं, बट it will not be worthy और आपका cost benefit भी नहीं निकलेगा, यहाँ पर देखिए, जो अगली संस्था है, that is Madras Native Association of 1852, the next one Bombay Association of 1852, उसके बाद हम चर्चा करेंगे थोड़ी सी East India Association जो लंडन में बनाया गया, इंडिया में नहीं, that was in 1866, उसके बाद नंबर आता है पूना सावजनिक सभा का, 1870s के दौर में, फिर हम बात करेंगे Indian Association of 1876 के बारे में, उसके बाद चर्चा होगी, Madras Mahajan सभा के बारे में, जिसे बनाया गया 1881 में, और फिर हम बात करने वाले हैं, थोड़ी सी, बहुत ब्रीफ में, बंगाल Presidency Association के बारे में, that was formed in 1885, यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हों, तो आपके पास हैं Total 10 Organizations, Political Associations, जो INC के पहले बने 10, मैं आपको 2 Extra बताऊंगा, जादा नहीं, सिर्फ 2 Extra, तो 10 जो यहाँ पर हैं, हम इन्हें देखेंगे, और इसके पैरलल 2 और Extra देख लेंगे, जो इन्हें substitute करने के लिए जरूरी हैं, शुरुआत वैसे तो यहाँ आपके इस graph में Land Holders Society के साथ की गई है, लेकिन मैं इसके पहले बनने वाली एक संस्था का जिक्र करना चाहूंगा, उसके बाद हम चर्चा करेंगे Land Holders Society के बारे में भी, Land Holders Society के पहले एक प्लिटिकल असोसेशन तयार होता है, जिसे एक नाम दिया गया दिबंग भासा प्रकाशिका सभा, अभी मैं अपने graph के नहीं आया हूँ, ज बारे में बताने वाला हूँ, आप सिर्फ इतना दिमाग में रखिए, अगर इस डोमेन से question आया तो इतने में आप आराम से tackle कर लोगे, बिना किसी problem के, और यहां से question पूछे जा चुके हैं, तो कम से कम इस पार्ट को lightly विलकुल मत लीजेगा, ठीक है, बंगभासा बागिश ने 1836 में बंगभासा प्रकाशिका सभा को found किया, इसने actually में इंडियन्स को higher government offices में अपॉइंट किया जाए, प्रेस को freedom दी जाए, जमीदारी जो oppression करती है, रैयत का, यानि के किसानों का, उसे counter किया जाए, यहां पर ब्रहमों समाज के principles को अपहल्ड किया गया, औ और उन्याज को आगे बढ़ाया गया, तो इस तरीके से अगर कहना चाहें, तो पहला political association, हम land holder society को नहीं बोल पाएंगे, पहला political association जो इंडिया में बनता है, that was the बंगभासा प्रकाशिका सभा, जिसे 1836 में बनाया गया, बंगभासा प्रकाशिका सभा, अगर आपने समझ ल जमीदार है न, land holders, जो जमीन को hold करता हो, जमीन को कौन hold करता है, of course जमीदार, इसलिए इसे जमीदारी सभा भी कहते थे, land holder society या जमीदारी सभा, ये बंगभासा प्रकाशिका सभा के एक साल बाद, यानि कि 1837 में बनाया जाती है, अगर दिखा जाए तो बंगभासा प्रक जमीदारी सभा एक्चुली में कोर फॉर्म में एक political association था, और organized political activity की शुरुवात, land holder society के साथ मानी जाती है, land holder society यानि कि जमीदारी सभा, ये 1837 में बनती है, इसे बंगाल, बिहार और उडिसा के जमीदार थे, उन्होंने मिलके बनाया, ये जमीदार चाहते थे, कि collective voice के त ते, especially तब जब वो organized हूं, और एक साथ मिलकर अपनी कोई बात कह रहे हूं, जमीदारों को ये बात पता थी, और उसी लिए इन्होंने इस संस्था को तयार किया, इसमें कुछ बहुत ही prominent leaders रहे, ध्यान दीजेगा, ये जो संस्था थी, ये जरूर से एक political association था, land holder society of course, एक political society थी, या एक political association था, लेकिन ये एक class interest को solve करने वाला association था, it was not an association, जो पूरे इंडिया में masses की life को uplift करने की कोशिस कर रहा हो, they were solely focusing on the interest of the landlords, ये landlord के interest पर focus थे, बट ठीक है, जो भी था, कम से कम political activity की शुरुआत तो हुई, किसी ने तो political rights की demand करी, एक बार landlord मांगेंगे, दूस और मजदूर भी मांगेंगे, इसमें क्या बुराई है, शुरुआत तो होनी चाहिए, और शुरुआत हो चुकी है, यहाँ पे कुछ बहुत ही prominent leaders जोड़े हुए हैं, जैसे कि द्वारकानाथ टैगोर, प्रसनुकुमार टैगोर, राधाकान्थ दीब, राम कमल सीन, भावन चरन, मित्र, यह कुछ prominent नाम हैं, जो Land Holders Society के साथ जोड़े थे, जिसमें द्वारकानाथ टैगोर का नाम तो बहुत ही prominent है, और राधाकान्देव, दोनों ही नाम बड़े popular रहे हैं, तो आप से पूछा जा सकता है, कौन Land Holders Society के साथ जोड़ा हुआ था, और कौन नहीं था, बड़ी ही popular society है, Land Holders Society के बाद number आता है, दिबंगाल British India Society का जिसे बनाया गया 1843 में, मैं expect करता हूँ कि बहुत ज़्यादा societies, 10-12 associations आपको पढ़ने, INC के पहले, आप उनको जरूर से दिमाग में रखें, यहां से एक question आता है, तो एक question अगर आपको दो number का मिल रहा है, इन 10 1843 में found किया गया, ताकि जो actual condition है, British India में लोगों की, उसे government टक पहुचाया जा सके, peaceful और lawful character में, जो भी means हैं, उनका इस्तिमाल करके, जो Indians हैं, उनके interest को serve किया जा सके, 1851 में, यह तो बात हो गई, British India Society की, 1851 में क्या होता है, कि जो Land Holders Society थी, जिसका जिकर अभी हमने पहले क या, 1837 में, दिमाग में इस बात को रखिएगा, Land Holders Society जो 1837 में बनाई गई, और इसके अलामा, बंगाल British India Society, जो 1843 में बन रही है, इनको add कर दिया गया, 1851 में, 1851 में इनको merge किया गया, और एक नई संस्था बनाई गई, that was the British Indian Association, यह Society थी, वो Association बन रहा है, तो 1951 में, तीस Indian Association, as you can see, यह दो Associations का merger है, और अगर यह दो Associations का merger है, इसका मतलब कि यह ज़्यादा ताकतवर संस्था होगी, और यह और strongly इंडियन की वाइस को बिट्टिरस के सामने रखेगी, अगर हम बात करते हैं, तो इसने British Parliament को कई सारी Petitions भेजी, जहाँ पे उन्होंने यह बोला, कि जो company का charter है, उसे revise किया जाए, यह भी कहा गया कि separate legislature तयार किया जाए, जहाँ पर law बनाया जा सके Indians के लिए, यह demands कही ने कहीं पूरी होती हुई मिलेंगी आपको, ध्यान दीजेगा, यहाँ पर executive functions को judicial functions से अलग करने की बात भी की गई, और यह बोला गया कि जो higher officials हैं, जिने बहुत जादा salary दी जाती है, वो salary actually भी, यहाँ के farmers के खून पसीने की कमाई होती है, उसे कम किया जाए, क्योंकि इतना तो वो deserve नहीं करते, जितना उन्हें दिया जाता है, इन कुछ demands को 1853 के charter act में accept कर लिया गया, 1853 का charter act आपने quality के part में जरूर से पढ़ा होगा, जहाँ प separate legislature 1853 के charter में बनाया जाने का प्रावधान किया गया, हला कि इसके सुरुआत तो 1833 में ही कर दी गई थी जब Macaulay को law member बनाया गया था, खैर, उसमें नहीं जाना है, अभी आप इतना जानिये कि 1853 में जो आपने देखा कि एक separate legislature बनाया गया, उस separate legislature को बनाया जाने के लिए जो दबाव बनाया गया था, जो pressure create किया गया था, वो British India Association ने create किया था, जिसे 1951 में बनाया गया, दो साल इन्हों ने मेनत की थी कि इंडिया में एक separate legislature बनी, और finally इस बात को accept कर लिया गया, तो जो कुछ आप पढ़ते हैं, उसमें एक linkage establish करिए, जो आपने polity में बढ़ा, उ क्योंकि उसके दो साल पहले एक संस्था बनी थी, the British Indian Association of 1851 होगा, यह 19 नहीं, 1851, 1851, ठीक है, और इस संस्था ने, बहुत जा pressure exert किया था, बिट्शरस के उपर कि आप separate legislature बनाओ, और यह जो संस्था बनी, इसमें दो संस्था हैं, यानि कि Land Holders Society और the Bengal British India Society, इन दोनों को merge करक इस संस्था को बनाया गया था, इतना दिमाग में रखेंगे तो सब अपने आप ही बैठा रहेगा, इसकी जो पहली committee थी, उसके जो president बने वो थे राधा कांथ दीब, और जो देविंदर नाथ टैगोर थे, वो इसके बने secretary, इन्होंने एक newspaper भी शुरू किया, that was Hindu Patriot, Hindu Patriot इ साफ साफ पता चल रहा है, ये association मदरास में बनेगा और ये मदरास का native है, तो जो मदरास native association है, इस séat 52 में बनाया गया, British India Association की तरज पर ही, British India Association, जो 1851 में बनता है, ठीक है, इसी की तरज पर, मदरास में, मद्रास Native Association बनाया गया मद्रास Native Association Bombay Association और British India Association ये तीन संस्थाएं बनी मद्रास Native Association Bombay Association अभी हम देखने वाले हैं ठीक है, सिंप्ली बात यहाँ पर देख लीजिए कि 1852 में Bombay Association बना British India Association 1851 में बना जो दो संस्थाओं को मर्ज करके बना इसी की तरज पर मद्रास में मद्रास Native Association बना और इसी की तरज पर Bombay में Bombay Association बना ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा दिमाग में बिठाने की कोसिस करेंगे तो याद रहेगा नहीं तो भूल जाएगा ठीक है, British Indian Association 1851 में बना, उसके एक साल बाद दो जगहों पर दो संस्थाए बनी मद्रास में मद्रास Native Association 1852 में ही और Bombay Association 1852 में ही, दोनों बन गया ठीक है, Bombay Association को बनाया गया नरो जी फुरदोन जी ने, नरायन दिनानाज जी ने डॉक्टर भाव दा जी ने डादा भाई नरो जी ने और सर जमसेच जी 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 भाई जी ने, ये जमसेच जी टाटा नहीं है, ठीक है जमसेच जी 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 भाई भी बहुत ही philanthropic person थे बड़े concern रहते थे पीजेंटरी को लेकर, और उनके concerns को लेकर बिर्शोस ने grazing text लगा दिया था मतलब जो किसान हैं, जिनके पास मवेशी हैं, cattle हैं, जब वो उन्हें चराएंगे, open land पे grassland पे, तो उन्हें उसके लिए text भी करना पड़ेगा, अभी गरीब किसान जो कुछ मवेशियों को रखे, कुछ cattle को रखे, जैसे तैसे अपना गुजारा कर रहा है वो कैसे grazing text दे पाएगा, मुश्किल हो जाएगा उनके लिए, अंग्रेज तो कैसे भी करके पैसा रूटना चाहते थे तो यहाँ पे जमसेज जी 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 भाई ने बहुत सारा land खरीद लिया था, चुकि पैसे वाले थे, इन्होंने बहुत सारा land परसन थे, बस एक छोटी सी इनका जिक्र आ गया तो मैंने बता दिया, तो मतलब Bombay में ये political organization था जो बहुत ही organized way में तयार किया गया और ऐसा पहली बार हुआ था, इनका objective भी यही था, कि government को समय समय पर ये remind करवाया जाए, कि आप जो existing evils हैं, उनको खतम करिए, तो यहाँ पर हमने तीन associations देखे, Indian association 1851 Madras Native Association 1852 और Bombay Association 1852 ये तीन बने, ये तीन बने political demands raise करने के लिए, और इसके पहले दो मैंने आपको बता दिए, तो तीनों मिला के हो गए, पाँच ठीक है, इन तीनों ने मिलके यानि कि Madras Native Association Bombay Association और British India Association तीनों ने separate petition London में भेजी, अलग-अलग भेजी लेकिन तीनों का subject matter एक ही था All the three had same subject matter अगर तीन संस्थाएं, एक साथ demands भेज रही हैं, तो मतलब वो demand powerful होगी, वो demand एतनी powerful थी कि अंग्रेजों ने उसे मानने से इंकार कर दिया थोड़ा strange है बट अंग्रेजों नहीं, इन तीनों ही associations के demands को नहीं माना बट कहने का मतलब ये है, कि आप political associations में एक sense of unity देख पा रहे होगे, और कुछ नहीं है तो आपको ऐसा भ्रमना हो, कि IINC के पहले कुछ हुआ ही नहीं, IINC पहले भी बहुत कुछ हुआ यहाँ पिलड कर associations बन रहे थे और वो united demands भी raise कर रहे थे तो तीनों associations ने अलग-अलग लेकिन similar demands बिट शर्स के लिए भेजी कि आप इनको मान लीजिए, ठीक है तो अभी तक आप नहीं देखा क्या आप लोगों ने सबसे पहले बंगभासा प्रकासिका सभा के बारे में समझा जिसमें गौरी संकर तरका बागिश थे फिर लैंडोडर सोसाइटी को हमने देखा और उसके बाद हमने बंगाल बिटिस इंडिया सोसाइटी को देखा फिर दोनों को मर्ज किया लैंडोडर सोसाइटी और बंगाल बिटिस इंडिया सोसाइटी को मर्ज करके हमने बिटिस इंडियन असोसेशन बनाया British Indian Association के तरज पे दो और बने एक बना मदरास Native Association मदरास में और दूसरा Bombay Association 1852 में ठीक है और फिर इन तीनों ने मिलके एक combined petition भीजी जिसे अंग्रेजों नहीं माना था हलागि इनकी थोड़ी बहुत demand fulfill कर दे गई थी और हमने देखा कि एक separate legislature 1853 के एक्ट में आ गया था चलिए अब आगे बढ़ते हैं जो 6th Association है East India Association 1866 East India Association आप नाम को थोड़ा सा ध्यान में रखोगे न तो आपको confusion नहीं होगी और आराम से याद भी रह जाएगा भूलोगी भी नहीं या East India Association India East में है कहां से? London से, Britain से तो East India Association को अगर हम East India नाम दे रहे हैं इसका मतलब कि यह Association इंडिया में नहीं है क्योंकि इंडिया में होता तो East India क्यों बोलना पड़ता अगर हम East India बोल रहे हैं मतलब यह Association जहां भी बना है वहां से India East में है बिटन से इंडिया इस्ट में है तो यह association इंडिया में नहीं बना था यह association लंडन में बना था अब लंडन में बिटन के crown तो हमाई लिए बनाएंगे नहीं दादा भाई नो रोजी बहुत active थे बिटन की politics में उन्होंने 1866 में लंडन में East India Association को फॉर्म किया था तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि यह इंडिया में नहीं है बाहर है इसमें इतना कोई याद रखने वाली बात नहीं है ठीक है नाम से ही पता चल रहा है कि यह बाहर है यहाँ पे वो वहाँ के लोगों को इंडियन के लोगों को influence करना चाहते थे कि इंडियन कितने परिशानी में है उन्हें लगता था कि अगर Britishers sympathy रखेंगे इंडियन के लिए तो British government को इंडियन के favor में policy बनानी पड़ जाएगी उनके पास कोई alternative, कोई option नहीं बचेगा अलग level पे खेल रहे थे दादभाई नरोजी एकदम advanced level पे Britain के अंदर घुस के वहाँ के policies को influence करने की कोशिस कर रहे थे दिमे दिमे वहाँ के लोग इन्हें बहुत पसंद भी करने लगे थे और वहाँ के ये parliamentarian भी बने देखे, इसके बाद आप देखो तो जो association की branches थी उनको important Indian cities में भी खोला गया शुरुआत लंडन से हुई बट इसकी branches इंडिया में भी open की गई ठीक है, तो इतनी basic बात आपने समझ ली अब आई ये बात करते हैं पुने या फिर पुना सावजनिक सभा के बारे में 1967 में ये संस्था बनाई जाती है इसे found किया था 67 में महादेव गोविंद रानाडे जीनी और इनका basic objective ये था कि बिच की तरह काम करें government और common लोगों के बीच में जो लोगों के concern हैं उन्हें लेकर जाएं बिच्छर्स के पास और उन concerns को address करवानी की कोशिस करें ये इनकी कोशिस रही ये एक social political organization था जहां पे peasants के legal rights को popularize किया गया peasants के legal rights को popularize किया गया कि हाँ peasants के पास भी तो कुछ legal rights होंगे आप उन्हें एक limit से ज़ादा exploit नहीं कर सकते न ये common होने किया ये organization जो है इसे Indian National Congress के precursor के तौर पे भी देखा जाता है क्योंकि Indian National Congress का जो पहला session था वो महरास्ट्रा में ही हुआ था और महरास्ट्रा में इसके पहले एक संस्था जो active थी पुने में that was पुने सावजनिक सभा हलांकि सीरे सीरे तो precursor इन्हें नहीं माना जाता बढ़ यह माना जाता है कि political activities के शुरुआत महरास्ट्रा में पुना सावजनिक सभाने कर दी थी और जब Congress ने अपनी पहली meeting वहाँ पे की तो एक base औरेडी तैयार था there was a ready base there जिसका इस्तेमाल करके वहाँ पर INC ने अपना काम शुरू किया अब आई यह बात करते हैं the Indian Association of Calcutta 1876 the Indian Association of Calcutta जिसे Indian National Association के नाम से भी पुकरा जाता है दोनों ही नाम हैं कहीं Indian National Association आ जाए या फिर Indian Association of Calcutta आ जाए दोनों एक ही समझना इसने actually में Indian League की जगे ले ली इसके पहले एक संस्था हुआ करती थी Indian League the Indian League the Indian League को replace किया किसने Indian National Association ने या Indian Association of Calcutta यहां पर मैंने आप सिखा था कि मैं आपको दो एक्स्ट्रा बताऊंगा एक तो बंगभासा प्रकाशिका सभाब मैंने आपको शुरू में बता दिया था तो 10 से 11 तो वो वहीं पे हो गया एक और एक्स्ट्रा जो मैंने बताने को कहा था वो यही है the Indian League तो the Indian League को अगर Indian National Association ने replace किया तो पहले मैं आपको इंडियन लीग के बारे में बता देता हूँ इंडियन लीग जो है इसे 1875 में शुरू किया था शिशिर कुमार घोश ने शिशिर कुमार घोश ने जो कि बहुत ही prominent and nationalist थे at that time उन्होंने इसको शुरू किया था objective यह था कि Indians के मन में एक sense of nationalism शुरू किया जाए वो अपने देश को लेकर struggle करने को तयार हो जाए शिशिर कुमार घोश एक बहुत ही noted journalist थे और इन्होंने ही अमरित बाजार पत्रिका को found किया था कई बार बहुत ही simple question पूछ ला जाता है कि किस ने किस newspaper को found किया ठीक है तो newspaper और उनके founders या उनके journalists या editors इनके बारे में आपको पता होना चाहिए questions इस nature के भी पूछे जाते रहे हैं UPSC में ठीक है तो बंगाली language में 1868 onwards published किया जाने वाला बहुत ही popular newspaper बना अमरित बाजार पत्रिका अमरित बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोस ने इसे शुरू किया था और शिशिर कुमार घोस ने ही 1875 में इंडियन लीग को शुरू किया था इसी इंडियन लीग को एक साल बाद 1876 में replace कर दिया गया इंडियन नेशनल association के द्वारा और इंडियन नेशनल association को found किस ने किया था सुरेंदरनाथ बनर जी और आनन्द मोहन बोस ने यहाँ पर आप इन association के बारे में केवल तीन चार बात याद रखना यह association कब बना है किसने बनाया है क्या objective था ठीक है और कब बना है मतलब time, place, time, place person और objective बस चार बात याद रखना जदा नहीं बस इतना याद रखना इतना से question हो जाएगा कभी वो chronology लगाने को दे दे कौन पहले बना, कौन बाद में date पता रहेगी या year पता रहेगा तो कर ले जाओगे ठीक है कम से कम यह तो पता हो कौन पहले कौन बाद में आया था कई बार यह कह दिया जाता है कि UPSC date नहीं पूछती UPSC years नहीं पूछती सरासर गलत बात है सरासर गलत बात है हाँ, UPSC आपसे यह नहीं पूछने वाली है कि यह battle कब हुई 13 तारिक को, 14 तारिक को, 15 को या 16 को ऐसे UPSC नहीं पूछती UPSC सिधे-सिधे आपसे year भी नहीं पूछती लेकिन UPSC आपसे chronology लगाने को बोलती है कि कौन सा organization पहले था, कौन सा बाद में था और इस nature के question multiple time UPSC ने पूछे हुए है और chronology आप तब तक नहीं लगा पाओगे जब तक आपको year नहीं पता होगा अब UPSC सिधे-सिधे आपसे year पूछिए जरूरी थोड़ी है उनके पूछने का तरीका अलग है वो chronology में पूछते है लेकिन chronology लगाओगे कैसे जब आपको पता ही नहीं कौन सा कब बना तो ठीक है तो अगर ये कहा जाए कि हाँ UPSC year नहीं पूछती तो गलत बात है सरासर गलत बात है UPSC year पूछती है बस पूछने का तरीका अलग है ठीक है वो chronology पूछते है आपको ये ज़रूरी है अब देखे कहा जाता है कि Congress के पहले ये सबसे prominent association था जो बिट्शोर्स की landlords के favor वाली policies थी इससे परिशान थे ये चाहते थे कि common masses के favor में भी policies को frame किया जाए और बनाया जाए इसे objective से इसे बनाया गया ये legitimate तरीके opt करना चाहते थे अपनी demands को मनवाने के लिए political, intellectual और material advancement लोगों का हो इसके लिए ये efforts करना चाहते थे इसके लिए इन्होंने काफी कुछ काम भी किया जो membership fees थी इसलिए बहुत कम रखा गया membership fees को बहुत कम रखा गया ताकि जादा से जादा लोग इस association को join कर सके अगर आपका भी college, university में पढ़े होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे NSUI या फिर ABVP के जो भी members होते हैं वो desk लगा के बैठे रहते हैं ठीक है? और वो आपसे कहते हैं कि आप member बन जाओ, आपको convince करते हैं उनकी fees कितनी होती है? 5 रुपए 5 रुपए वो आपसे member से fees लेंगे और एक परची काटके आपका नाम mention करके दे देंगे और बोल देंगे अब आप ABVP के member बन गए या आप NSUI के member बन गए ठीक है? तो 5 रुपए क्या होता है? एक बच्चा 5 रुपए दे देगा It's not a big deal. It's not about the money 5 रुपए का मामला नहीं है मामला ये है कि अगर आप 50 रुपए या 100 रुपए मांगोगे तो बच्चा नहीं दे पाएगा और फिर वो आपकी संस्था का member भी नहीं बनेगा आप 5 रुपए देखकर उसे member बना दे रहे हो प्रिटिकल पार्टीस क्या करती है? समझो क्योंकि आप एक बार किसी से कुछ पैसे ले लो तो वो loyal हो जाता है आपका ठीक है? लेकिन वो पैसे का amount इतना बड़ा नहीं होना चाहिए कि वो पे ना कर पाए प्रिटिकल पार्टीस क्या करती है? वो लोगों से जाके चंदा मांगते हैं बहुत छोटा amount आप ये बताइए कि कोई उनको 200 रुपए, 500 रुपए 100 रुपए का चंदा दे रहा है elections में बहुत खर्चा होता है वो चंदे से उनका काम नहीं चलने वाला है वो जब तक corporate houses से चंदा नहीं लेंगे बड़े amount में, करोडों में तब तक वो elections contest नहीं कर पाएंगे party जीत नहीं पाएगी लेकिन फिर भी वो एक आम आदमी के पास जाके उससे पैसे मांगते हैं और कहते हैं भाई साब जो हो दे दीजी, बैन जी जो हो दे दीजी 50 रुपए, 100 रुपए, 10 रुपए 20 रुपए, आप अगर चंदा के नाम पर 20 रुपए भी देंगे तो वो एकसेप्ट कर लेते हैं मना कभी नहीं करते, क्योंकि उनके लिए आपके वो पैसे important नहीं है, पैसे तो वो corporate से ले लेंगे, important यह है कि आपने उस protocol party को 50 रुपए दिये, और अगर आपने उस protocol party को 50 रुपए दे दिये हैं न, तो आप वो वोट भी दे के आएंगे, जो free का है, जो free का है इसलिए membership अवेल करने के लिए हमेसाद लोगों से कुछन कुछ पैसे लिए जाते हैं वो membership actually में loyalty को represent करता है और वो amount इतना बड़ा नहीं होता कि आप पे ना कर सको, इसलिए इन्हों ने मतलब की सुरिणार बनर जी जी ने अनन्मोहन बोज जी ने बहुत कम fee's रखी थी ताकि जादा से जादा लोग इसे join कर सकें इस association ने, आप देखो कि इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इंडियन नेशनल कॉंग्रेस जो 1885 में बना उसके पहले जो मीटिंग्स हुई जो इंडियन नेशनल कॉंग्रेस से ही associated थी December 28 और 30 1883 में उसे finance या fund करने का काम इसी संसाने किया था Indian Association of Calcutta या फिर Indian National Association इसी association ने 1883 में मीटिंग करवाई थी जो INC का precursor माना जाता है जो conference हुई थी जो INC का पुर्वरती यानि की precursor माना जाता है उस Indian National Conference की meeting को fund करने का जो काम है वो इसी संसाने किया था बाद में जब INC active हो गई Indian National Congress बहुत actively काम करने लगी तो इस संसाने खुद को एक साल बाद Congress के बनने के 1886 में खुद को merge कर दिया मतब इस संस्था ने अपना existence खतम कर दिया INC को बनाने में help करने के बाद और बाद में खुद को उसी संस्था के साथ attach कर दिया So that was all about Indian National Association Indian League के बारे मैं आपको बदा चुका हूँ अब यह बात करते हैं मदरास महाजन सभा के बारे में मदरास महाजन सभा को 1884 में फाउंड किया गया था M.V. राघवाचारी B. सुभिमनी अईयर और P. आनन्द चारलू के द्वारा मदरास महाजन सभा को इन्होंने फाउंड किया था यह non-official intelligence spread करना चाहते थे मतलब गौर्मेंट की बारे में जानकारिया लोगों तक पहुँचे ताकि लोग politically aware हो सके यह काम मेजरली मदरास महाजन सभा कर रही थी उसके बार नंबर आता है Bombay Presidency Association का Bombay Presidency Association को शुरू किया गया था बदुर्दिन, तैयब जी, फिरोश शामेहता और केटी तेलंग के दवारा और यह संसा बनी थी 1885 में Bombay में बनी थी समझ में आ रहा है जो लिटन की reactionary policy थी वाइसराय था लिटन उसकी जो policies थी वो Indians के highly against थी उसने arms act इंट इंटर्यूस किया वरना कुलर प्रेस एक्ट इंटर्यूस किया जहां पे Indian newspapers को कर्टेल किया गया जो Indian languages में छप रहे थे हतियार रखने की मना ही कर दी गई कुछ Indian communities ऐसी हैं जो traditionally arms carry करते हैं जैसे कि sick वो traditionally arms carry करते हैं similarly कई सारे और tribal groups हैं जो traditionally कोईनों कोई हतियार carry करते हैं उनको रोक दिया गया क्योंकि इने खत्रा महसूस होता था तो लेटेन की जो policies थी बहुत reactionary थी लेटेन की policies और पहलली इलबट बिल controversy जो emerge होके आई बाद में जिसके cause political unrest होता है उन सभी issues को raise करने का काम Bombay Presidency Association ने किया तो यहाँ पर देखिए हमने Indian League को देखी लिया था हमने Indian Association of Calcutta देखा जिसने Indian League को replace किया तो Indian League के बारे में भी हमने देखा फिर हमने मदरास महाजन सभा को देखा यहाँ पे इनका नाम और time relation याद रखेगा मदरास महाजन सभा से जुड़े हुए तीन लोगों के नाम आपके दिमाग में रहे है यह मैं expect करता हूँ M.V. Raghavachari, B. Subman and Iyer और P. Anandacharlou और इसके लावा Bombay Presidency Association में तीन लोगों के नाम है मैं चाहता हूँ कि आप इसे दिमाग में रखें और वो हैं Indian National Congress से पहले जो भी practical associations बने उनके बारे में अच्छे से जानकारी दे दी अगर यहां से question बनेगा तो आप कर ले जाओगे अभी मुझे भरोसा है अब मामला बनता है Indian National Congress का Indian National Congress AO Hume को credit जाता है Indian National Congress को found करने का ऐसा कहा जाता है कि भले ही Congress AO Hume Theosophical Society का member था मैं आपको बता दे रहा हूँ AO Hume was the member of Theosophical Society और Theosophical Society Indians के favor में बहुत कुछ कर रहा था यह कहा जाता है कि Theosophical Society में 1884 में एक secret meeting होई थी वो जो secret meeting होई थी Theosophical Society में उसमें 17 लोगों ने participate किया था 17 लोगों ने एक बंद कमरे के भीतर बाचीट की थी कि हम एक Pan India level का बहुत बड़ा political organization बनाएंगे हाला कि यह meeting हुई थी नहीं हुई थी इस बात को लेकर बहुत विवाद है क्योंकि इसके कोई historical evidences नहीं है अगर historical evidences होते तो किस बात की secret meeting होती फिर किस बात का secret के दे ना open secret open secret क्या है paradox है जो secret है वो open कैसे हो सकता है how can it be open when it's secret तो open secret contradictory है वैसे ही अगर यह meeting secret थी जो थी सॉफकल सोसाइटी में 1884 में हुई जिसके हमारे पास historical evidences नहीं है लेकिन कहा जाता है कि जो secret meeting एक बंद कमरे में हुई 17 लोगों के बीच में वो शुरुआत थी इंडिया नेशनल कॉंग्रेस की वहाँ पर लगभग तै हो चुका था कि एक संस्था बनाई जाएगी इंडिया नेशनल कॉंग्रेस नाम की जो pen India लेवल पे बिट्शोर्स के अगींस्ट में काम करेगी अब इसकी शुरुआत कैसे होती है समझेए इंडिया नेशनल कॉंग्रेस का फॉंडिशन कैसे रखा जाता है एओ हूं जो की एक रिटायर्ड बिरोक्रेट था वो आई एंसे की फॉर्मेशन के तीन साल पहले रिटायर हुआ था यानि की 1882 में और फाइनली वो 1882 में रिटायर होने के बाद 1912 में उसकी डेथ होती है बिर्टन में 1894 में वो इंडिया से चला गया था लेकिन उसके बाद भी उसने आई एंसी को अपना सपोर्ट जारी रखा तो जो कई बार कॉश्चन रेस किया जाता है A.O. Hume के उपर कि A.O. Hume कहीं कोई एजन तो नहीं था जिसने आके आई एंसी को बनाया था ताकि भराद में कोई बहुत बड़ा रिवोल्ट ना हो ये बात दो लेवल पे गलत साबित होती है एक तो आई एंसी ने शुरुआत से ही बिटिस गौर्वर्मेंट के अगेंस्ट में रुक रखा और A.O. Hume ने फिर भी आई एंसी का साथ नहीं छोड़ा इन फैक्ट डफरिन शुरू में तो A.O. Hume की बात मान गया A.O. Hume ने 1857 का रिवोल्ट देखा था A.O. Hume नहीं चाहता था कि ऐसा रिवोल्ट दोबारा हो ये तो एक रीजन था ही इसके अलावा हम देख रहे हैं तो A.O. Hume ने एड्मिस्टेशन में काफी अच्छा काम किया था वो कंसर्ण था इंडियन्स की प्रॉब्लम्स को लेकर रिटायर होने के बाद उसने मन बनाया था कि वो इंडिया में कुछ बहतर करेगा उसने डफरिन से मुलाकात की और डफरिन को इस बात के लिए कंविंस किया क्योंकि इतना बड़ा प्रिटिकल ऑगिनाजेशन जो बिटिस गवर्मिन्ट को अपोस करे भला बिटिस गवर्मिन्ट क्यों बनने देगी डफरिन को उसने कन्विंस किया कि एक असोसियेशन चाहिए लोगों को बोलनी नहीं दोगे तो वो मन की भडास कॉंस्पिरेसि में निकालेंगे लोगों को बोलने दो डफरिन को कन्विंस किया AOHUME ने दो फ्रेंट पे कि एक तो लोगों को जब बोलने का मौका मिलेगा तो लोग महाँ पे बोल लेंगे और रिवोल्ट नहीं होंगे और दूसरा कि मालनों कोई रिवोल्ट अगर प्लान हो रहा है तो इस संस्था उसमें इन्वाल्व रहेगी आपको पहले जानकारी मिल जाएगी एक सोर्स आफ इंफोर्मेशन रहेगा यह और गिनाजिशन जहां से भरत में हो रहे हैं किसी भी बड़े रिवोल्ट की जानकारी मिल सकती है डफरिन को बात समझ में आई वो डफर था? पता नहीं डफर था या नहीं था? डफरिन तो था वो वो ऐसरा है डफरिन को एओ हुम की बात बहतर लगी और डफरिन ने अलाव किया एओ हुम को कि आप एक प्लेटल असोसेशन आईंसी नाम का बना लो लेकिन इस असोसेशन के बनने के ज़स्ट बात डफरिन को अपनी गलती का अहसास हो गया और डफरिन बहुत होस्टाइल हो गया यूँकि वो चाहता था INC एक सोशल रिफॉर्म करने वाले ओर्गिनाईजिशन के तौर पे काम करे लेकिन कॉंग्रेस एक प्लिटिकल ओर्गिनाईजिशन था और वो सोशल रिफॉर्म तक खुद को लिमिटेड नहीं रखने वाला था इस बास से डिफरिंचिर गया उसके बाद जब लैंड्स डाउन आता है वो तो एओ हूम से बात तक करने को तैयार नहीं होता वो मिलता भी नहीं है एओ हूम से इस समझ में आता है कि एओ हूम बिटिस गवर्मेंट की फेवर में काम नहीं कर रहा था और इसलिगे बिटिस गवर्मेंट बहुत होश्टाइल थी एओ हूम को लेकर यह होश्टलिटी कई सारे फिरंट पर देखने को मिलते भी है कुल मिलाके एओ हूम ने All India Organizations Establish करने का जो idea तयार किया उसी के resultant INC की पहली meeting होती है या session होता है Bombay में Bombay में जो session होता है that happened in Gokul Das Tejpal Sanskrit College यहाँ पर यह meeting होती है December 1885 में 1885 में यह मुलाकात होती है इसके पहले Indian National Conference के दो sessions हुए थे एक हुआ था 1883 में और दूसरा 1885 में जहाँ पी major Indian Towns से representatives को बुलाया गया था और जब ही meeting होती है Bombay में Indian National Congress की तो इस meeting में 72 delegates नहीं शिरकत की और इसे read किया गया वेमेश शंद्र बनरजी जी के दोरा जो कि इसके presiding officer बने या फिर president बने और उसके बाद से इस meeting को annually held किया जने लगा आप अक्सर देखते हो कि INC की जो meetings होती है वो December में होती है December में इसलिए भी होती है क्योंकि शुरुआत December से हुई थी शुरुआत जो meeting की हुई थी वो December से हुई थी इसका एक reason तो यह रहा दूसरा reason यह रहा कि अगर आप December में meeting कर लेते हो और plan of action develop कर लेते हो तो आप उस पूरे plan को January से यानि कि साल की शुरुआ से implement कर सकते हो पूरे साल plan चलेगा आपका फस्ट आफ January से implement हो सकता है वो plan और उसके बाद अगले December में आप फिर से नगा plan बना लेना तो January में प्लान अच्छे से implement हो सके इसके दिसंबर में meeting करना वैसे भी logical लगता था इसमें भी कोई बुराई थी नहीं अब देखिए कुछ prominent leaders रहे जो early phase से जुड़े हुए थे INC के early phase से कुछ leaders जुड़े हुए थे जैसे की तदा भाई नुरो जी, फिरोश्या मेता विमिशन बनर जी, टिलग जी और गोखले जी यह बहुत ही prominent नाम थे जो जुड़े हुए थे early phase में कादम बनी गांगुली यह पहली women graduate बनी Calcutta University से she was the first women graduate from Calcutta University जिनको बुलाया गया कि आप आईए और INC को address करें that was kind of symbol कि हाँ women के cause को लेकर INC interested है और women को equal participation grant किया जाएगा INC में जहां पर भी मौका मिलेगा तो इनको बुलाया गया 1890 में जो Congress का session हुआ उसे address करने के लिए and that was just to show the status of women in national lives and the commitment of Congress to address the problems of women in India तो INC ने शुरू से ही अपना जो stand है वो clear कर दिया कि देखो भाई हम तो एकदम committed है women के cause को raise करने के लिए जो nationalist activities ही उसे provincial conferences, associations, newspapers और literatures के थूँ carry out किया जाना शुरू किया गया और INC ने अपना काम TGC शुरू कर दिया जब INC ने अपना काम शुरू किया तो एक सवाल आया INC क्यों बना INC को क्यों बनाया गया क्या Indian National Congress एक safety valve था safety valve समझते हूँ किसी भी pipeline से अगर natural gas या फिर petroleum जा रहा हो तो वहाँ पे एक safety valve लगाया जाता है pressure release करने के लिए अगर pressure बहुत ज़ादा होगा तो वो फट सकता है pipe सबसे simple example आपने अपने घर में pressure cooker देखा होगा जिसमें या तो metal या फिर rubber का एक safety valve लगा होता है किसी भी वज़े से अगर आपके pressure cooker की city jam हो जाए तो cooker पहले फट जाया करते थे और जिससे कई बार women या फिर men जो भी खाना बना रहे होते थे वो harm हो जाते थे और कई बार तो उनकी जान भी चली जाती थी अगर चोट गहरी हो तो इस चीज़ से बचने के लिए pressure cooker में safety valve लगाया गया जब pressure जादा बढ़ता है तो वो valve उखड के बाहर आ जाता है और सारी gas बाहर निकल जाती है cooker फटता नहीं कुल मिलाके safety valve जो कुछ भी होता है वो pressure को release करने का काम करता है और बड़े विसफोट को रोग देता है क्या Congress एक safety valve था जहां पर इसे इसलिए बनाया गया ताकि भरत में कोई बहुत बड़ा revolt ना होने पाए और अगर revolt की कोई बात चल रही हो तो वो पूरा गुस्सा इस INC से बाहर निकल जाए AO Hume ने जब इंडियन नेशनल कॉंग्रेस को फॉर्म किया तो कई साहे लोगों का ये कहना था कि इंडियन्स में जो discontent है उसे release करने के लिए AO Hume ने एक safety valve थायार किया था जबकि कुछ लीडर्स इसको सही भी नहीं मानते बट कुछ लोग हैं जो strongly safety valve theory में बिलीव करते हैं जैसे की लला लाजपत राय और जो माकसिस हिस्टोरियन रहे आरपी दत लला लाजपत राय के सांसना तिलक जी भी कुछ ऐसे नेशनलिस लीडर्स में से थे जो AO Hume के उपर बहुत भरोसा नहीं करते थे मैंने कहाता ना AO Hume एक ऐसी personality था जिसको दोनों doubt करते थे Indians भी doubt करते थे और बिर्शल्स भी doubt करते थे उसके उपर चाहे जो भी doubt किया जाए AO Hume ने जो किया वो Indians के लिए बहतर था I.N.C. जिसने लीड किया इंडिया के freedom struggle को Modern Indian historians safety wall theory को लेकर कुछ dispute रखते हैं उनका ये कहना है कि I.N.C. सिर्फ इसलिए नहीं बना क्योंकि कोई safety wall बनाना चाहता था I.N.C. इसलिए बन पाया क्योंकि इंडिया के लोग politically अपनी situation को लेकर conscious हो गए थे और ये उनका एक expression था Political और Economic Demands जोन की थी उसका ये एक expression था कि I.N.C. हमारे सामने आया Early Congress leaders Hume को actually में एक catalyst की तरह इस्तेमाल करते हैं Safety wall एक दिखावा था जहां एक और कुछ historians कहते हैं कि A.O. Hume ने Indian National Congress को एक safety wall की तरह बनाया वहीं दूसरी और कुछ historians मानते हैं कि Indian Nationalist leaders ने A.O. Hume को lightning conductor की तरह इस्तेमाल किया What is lightning conductor? घर के उपर अगर बिजली गिरे तो घर को नुकसान हो सकता है किसी इंसान की जान जा सकती है अगर बिजली सीधा strike कर जाए किसी human body को या आसपास भी गर जाए तो टेकिने इससे बचने का एक तरीका है आप अपने घर के उपर एक ऐसी lightning rod लगा दीजिए जब भी बिजली आपके घर के उपर आएगी तो वो rod उसे attract कर लेगा और एक copper का wire जो उससे connect होकर सीधा जमीन में गया हो वो उस बिजली को सीधा जमीन में transfer कर देगा मतलब आपका घर सेफ है सिर्फ एक lightning conductor से बिजली समयसा से बहुत खुश्टाइल रहते थे इंडियन नेशनलिस लीडर्स को लेकर उन्हें चाहिए था कि कोई सामने हो जो उनसे बात करके उन्हें बचा सके AO Hume एक वैसा ही विक्ति था जो एक British bureaucrat था जिसने Eastern India Company को बहुत लंबे समय तक सर्व किया था British government को सर्व किया था वो एक्शली में अगर INC में front पे था तो वो इंडियन नेशनलिस लीडर्स को बचा रहा था ये विवाद का विसाय है कि INC क्या था INC एक safety wall था या फिर INC ने A.O. Hume को एक lightning conductor की तरह इस्तेमाल किया अलग-अलग historians इस पर अलग-अलग opinion रखते हैं फिर भी समझते हैं कि क्या aims और objectives थे Congress के जिसके उपर Congress ने काम किया What were the aims and objectives of Congress सबसे पहले तो ये Democratic Nationalist Moment इंडिया में तयार करना चाहते थे जहां पर हर person का participation हो INC इसी objective के साथ काम करना शुरू करती है इसके लावा INC ने इंडिया के politics को politics करने की कोशिस की और लोगों के अंदर एक political awareness क्रियेट की ताकि लोग समझें कि उनकी actual demands क्या हैं और वो क्यों इस प्रकार की slavery या फिर गुलामी में फसे हुए है वो चाहते थे कि जो भी moment इंडिया में चले उसका एक headquarter हो और वो headquarter INC बन सकता था वो friendly relation maintain करना चाहते थे सभी nationalist politicians के बीच में जो अलग-अलग regions में काम कर रहे थे हमने देखा कि INC के पहले भी कई साथ political associations बने थे लेकिन वो regional थे अलग-अलग locations में independently काम कर रहे थे और इसलिए उनकी जो pressure exert करने की capabilities ये that was very less वो बहुत कम थी लेकिन अगर ये सारे कठा हो जाए तो ज़्यादा बहतर pressure exert होगा और ज़्यादा बढ़िया काम भी हो सकता है ये बात भी सच है इसके लावा ये colonial nationalist ideology के against me propaganda भी रन करना चाहते थे ये formulate करना चाहते थे एक popular demand जिसके लिए लोगों को इकठा करना unified करना ज़रूरी था लोग एक बार इकठा हो जाएंगे और अपने demands raise करेंगे तो बश्योस मजबूर होंगे उसे मानने के लिए ये national unity की feeling इंडिया के लोगों में generate करना चाहते थे उनके divisions के बावजूद caste legion जिसके basis पे वो अलग है वो अलग रहें लेकिन वो एकठा हो जाएं अपनी nationalist demands के लिए इसके अलावा इंडिया में नेशन होड को carefully promote और nurture किया जाए लोग ये माने कि हाँ इंडिया पूरा एक है यहां रहने वाले लोग एक दूसरे के साथ connected है और उनका fate उनका भाग ये एक ही है अगर वो गुलाम है तो एकठा है आजाद होंगे तो एकठा आजाद होंगे इन सभी objectives के साथ इन सभी objectives के साथ ये पूरा INC ने काम करना शुरू किया अब देखिए कौन रहे important leader INC के early phase में early phase में जो INC के leaders थे वो दादा भाई नरोजी, फिरोश्चा महता, डी इवाचा और विमिशन्द बनर जी ये बहुत ही famous prominent leaders थे दादा भाई नरोजी, फिरोश्चा महता, डी इवाचा और विमिशन्द बनर जी ये prominent early nationalist leaders थे जो early nationalist leaders थे ये liberalism में बिलीव करते थे liberty में बिलीव करते थे moderate ideas में बिलीव करते थे नर्मी दिखाते थे aggressive नहीं होते थे और यही करण है कि इन्हें moderate कहा गया they were called as moderates जिनके ideas moderate थे काम करने का तरीका moderate था इसके अलावा कुछ important leaders जो early nationalist phase में रहे या congress के बनने के बाद रहे जिन्हें moderate कहा गया बाद में जब moderates के tactics work नहीं कर पाई जिस तरीके से उनके काम करने का तरीका था जब बिश्यर्स थे उसको बेटर तरीके से respond नहीं किया तब इनको लगा कि अब तो हमें कुछ और देखना पड़ेगा तो कुछ नए readers जो moderates के काम करने के तरीके से dissatisfied थे उन्होंने different tactics का इस्तेमाल करना शुरू किया और इसी लिए उन्हें नाम दिया गया extremist दे वर कॉल्ड एज extremist उन्हें extremist बोला गया तो आईए बात करते हैं सबसे पहले moderate phase के बारे में फरस्ट आफ आफ आल we will discuss about the moderate phase of Indian politics Indian National Congress के बाद जो moderate phase शुरू हुआ moderate phase की जब हम बात करते हैं तो Indian National Movement में moderate phase क्या था और इन्होंने जब अपना काम किया तो किस perspective से किया किस-किस तरीके या किस-किस डोमेन में इन्होंने अपना काम किया सबसे पहले आप देखिए इन्होंने constitutional reforms की मांग की इसके अलावा इन्होंने civil rights को defend किया जाए या उसके defense में अपनी demand को raise करना शुरू किया पैलली ये administrative और बाकी भी reforms मांग रहे थे British government से और economic reforms इनके agenda का एक बहुत ही important हिस्सा था I.E.E. किक करके इन reforms में इनके क्या demands ही उन्हें समझने की कोसिस करते हैं तो रहा subjective रहेगा but questions बनने की probability पूरी की पूरी रहेगी पहला हैड constitutional reform इस पे सबसे पहले चर्चा करते हैं constitutional reform में इन्होंने appeal की कि democracy के principle को opt करते हुए जो government हमारे खुद के देश में है जो हमारे उपर rule कर रही है उसमें हमारी हिस्सेदारी तो होनी चाहिए न we must have our part in our own government हमारी खुद की सरकार मेरा रोल होना चाहिए 1885 से लेकर 1892 के बीच में इन्होंने legislative council में reform और expansion की माम की expansion का मतलब ये था कि ज़्यादा लोग अगर शामिल होंगे if more people will be there if more people will be there in council तो उसमें Indians के जाने की probability बढ़ जाएगी और reforms का मामला ये था कि reforms में अक्सर हम ये चाहते थे कि nominated member ना जाएए elected member जाए official member ना जाएए non-official member जाएए ठीक है तो कि देखे official member अगर होंगे तो वो government के officials होंगे वो British government की बात करेंगे non-official होंगे तो वो Indians भी हो सकते हैं nominated होंगे तब तो जो nominate करेगा उसकी बात मानेंगे elected होंगे तो Indians की बात भी मान सकते हैं तो जब हम council reform की बात करते थे तो majorly हम दो तरीके की demands in general raise करते थे ठीक है हम in general दो तरीके की demand raise करते थे एक तो जो nominated members हैं वो council में ना जाए इसके बजाए कौन जाए elected members की ज़ादा entry हो elected members जाए ये तो हमारी रहती थी पहली demand दूसरी demand ये रहती थी कि जो official members है जो official members है उनकी संख्या को कम किया जाए और जो non official members है उनकी संख्या को बढ़ाया जाए official member का मतलब होता है जो company के कर्मचारी हैं government officials हैं उन्हे legislative council में जगर दे दी जाती थी तो जो non-official members हैं उनकी संख्या को बढ़ाया जाए ये हम चाहते थे ये हमारी अक्सर demand रहती थी एक तो हम ये चाहते थे कि ये हो और इसके अलामा हम चाहते थे कि जो council है उसको expand किया जाए council expansion council का अगर expansion हो रहा है तो उसमें Indians का save बढ़ेगा तो दो major demands रहती थी council को expand करना और दूसरा council में जो membership का nature है उसे बदलना इसके अलामा एक और demand जो raise की जाती थी वो ये होती थी कि जो council में members हैं उनके पास ज़ादा power हो members के पास ज़ादा power हो क्योंकि अगर आप members को entry दे भी दो लेकिन उनके पास ज़ादा powers ही नहीं होंगी आप उन्हें question नहीं पूछने दे रहे हो आप उन्हें vote नहीं करने दे रहे हो budget की मामले में उनका कोई सेही नहीं है तो क्या मतलब है उनका council में होने का तो कुछ fundamental demands होती थी जो council को लेकर अक्सर raise की जाती रहती थी तो ये demands इन्हों ने moderates ने raise करने शुरू करी ठीक है British government ने इनी सब बातों से pressurize होकर Indian council act of 1892 पास किया जिसमें कई सारे reforms किये भी गए इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो जो reforms किये गए 1892 में उसमें फिर भी जो official majority थी उसको maintain रखा गया इस बात को लेकर Indians बहुत satisfied नहीं थे overall ये जो act था वो Indians के लिए बहुत satisfactory नहीं था और इसलिए हमने इसे hoax या फिर चलावा कहा hoax का मतलब एक तरीकी का चलावा कुछ ऐसा जो दिखाया जा रहा हो कि अच्छा है बट वो अच्छा था नहीं वो बुरा था हमने ये डिमांड की कि जो इंडिया का पर्स है पर्स का मतलब यहां पर है इंडिया का finance वो finance वो revenue जो Indians collect करते हैं उसके उपर Indians का control होना चाहिए Indians must have their own control on their own purse हमारे उपर हमारा control खुद ही होना चाहिए और इसके लावा हम चाहते थे कि self government को promote किया जा बिल्कुल वैसे ही जैसे कि Australia और Canada में दिया गया है self government में क्या होता था कि Bitshaws internal governance उस country में जो लोग होते थे उनको सौंप देती थी और external government जो है external governance जो है वो अपने हाथों में ले लेते थे जैसे कि actually में हुआ क्या था अगर आप इसको समझोगे तो आप यह समझ जाओगे कि 1776 में American war of independence हुआ American war of independence हुआ ठीक है American war of independence हुआ 1783 में formally Britain ने ये accept कर लिया कि America आजाद है Britain ने accept कर लिया कि America आजाद है Britain को American war of independence एक बास समझ में आ गई कि वो whites और non-whites colonies को एक जैसा treat नहीं कर सकते जो whites हैं वो उनकी बात वैसे नहीं मानेंगे जैसे non-whites मान लेंगे और यही कारण था कि उन्होंने white colonies को treat करने के तरीके में बदलाव ला दिया उन्होंने जादा आजादी देनी शुरू कर दी अपनी white colonies को जैसे की Ireland, Australia, New Zealand, Canada वहाँ पर उन्हें internal self-governance दे दिया गया कि internally आप से सब देखो और externally जैसे की defense, foreign relations, communication, finance इसके उपर उन्होंने अपना control रखा तो कुछ 3-4 elements उन्होंने अपने पास रखे और बाकी सारा वहाँ की internal government को सौंप दिया बिल्कुल ऐसा ही model हम चाहते थे कि जिस तरीके से उन्होंने Australia और Canada जैसी अपनी white colonies को internal governance में freedom दे दी है वैसी ही freedom वो इंडिया में भी दे लेकिन वो non-white colonies को ऐसे treat नहीं करते थे जैसे वो white colonies को treat करते थे क्योंकि non-white colonies के उपर वो pressure exert करके दबाव बुना के काम करवा सकते थे और वो इसके लिए बिलकुल agreed थे और वो pressure के जरिये अभी भी non-white colonies को deal कर रहे थे अब बात करते हैं कि civil rights के defense के लिए क्या किया किया civil rights जो एक civilian को एक नागरिक को मिलने चाहिए सबसे पहले तो freedom of speech and expression प्रेस के लिए पाकि प्रेस जो चाहे लिख सके प्रेस source of information है प्रेस को रोको गए तो जानकारी नहीं मिल पाएगी पहले ली जो civil rights के demand की गई वो धीमे धीमे आगे चलके freedom moment का एक internal integral part बन गई मतब आगे जो भी demands raise की जाती थी उसमें ये हिस्सा बहुत ही important रहता था जो civil rights के protection के demand हमने की वो constant campaign के जरीए की गई हम right to speech and expression, thought, right to freedom, association, free press इसके demand हमेशा करते रहे और इसके अलावा लोगों के अंदर एक consciousness generate हुई कि हमारे भी political rights हैं हमें पता ही नहीं था कि political rights क्या होते है हमें लगता था ठीक है कोई भी हमें persecute कर सकता है, it's normal ये normal था, लेकिन gradually we felt कि ये normal तो नहीं है, it's not normal इसलिए जब तिलक जी को arrest किया गया 1897 में उनकी speeches के लिए जो काफी aggressive हुआ करती थी colonial government के against में हुआ करती थी तो लोगों ने बहुत protest किया, लोगों ने बोला ये हम bear नहीं करेंगे, ये बरदाश नहीं करेंगे ठीक है, अब administrative और बाकी के reforms में हमने administrative services के indianization की बात की कि administration में ज़ादा से ज़ादा Indians को entry मिले, Indians को entry अभी भी नहीं मिल रही थी, judiciary को हम executive से अलग करना चाहते थे, क्योंकि executive के influence में अगर judiciary काम करेगी तो उसका जो काम करने का तरीका होगा, that will not be neutral but neutral तो of course नहीं होगा इसके लाव हम चाहते थे कि agricultural banks को establish किया जाए थाकि farmers के situation बहतर हो, उनको easy loan मिल जाए loan ही नहीं मिलता था, और उनके पास कई बार तो एक बार मालो फसल कमजोर हो गई, तो अगली बार खेतों में अनाज लगाने के लिए input के पैसे ही नहीं होते थे और उन्हें पैसा देने वाला कोई होता नहीं था money lenders जो पैसा देते थे, वो तो red trap में फसा लेते थे, हम चाहते थे कि education से ही, जो होगा, सो होगा police system improve हो, हमने पहले भी देखा था कि police एक ऐसा element था जिससे हम सबसे पहले interact करते थे, और police highly corrupt थी, police colonial authority को पुरी तरीके से implement करती थी लोगों को मारना, पीटना, पनिश करना बहुत ही common था, इसके लामा corruption की practice से soft करना, तो police system को reform किया जाए, improve किया जाए, इसके लामा, medical और health facilities को improve किया जाए, जो in general European's के लिए available होती थी, लेकिन Indian's के लिए नहीं, high level of discrimination health services में भी देखने को मिलता था, इसके लामा, हम चाहते थे कि Indian workers जो दूसरे देशों में भीजे जाते हैं, उन्हें भी protect किया जाए, कही बार जो in danger लिवर्स जाते थे, उनका culture पुरी तरीके से खराब हो जाता था, खतम हो जाता था, वो मलाया पेनिंसुला में गए, उसी निया के रीजिन में गए, या फिर एफरिका में लेकर जाये गए, उन्हें कहीं पर किसी भी कॉलोनी में अगर लेकर जाया गया, तो वहाँ पर जाने के बाद, उनकी situation बहुत बुरी हो जाती थी, हम चाहते थे कि उन्हें better treatment मिले, अगर वो कहीं पर जा रहे हैं तो, और हम देखते हैं आने वाले समय में, कि एफरिका में जो इंडिया से लेबरर्स जाते थे, उनके साथ क्या होता था और गांधी जी ने उनके फेवर में कितनी fierce battle लड़ी, बिश्वस के अगेंश्ट में तो इनकी ये demand रहती थी moderates की parallel demand रहती थी, ये वही समय है, जब moderates लड़ाई लड़ रहे हैं अंग्रेजियों से, कि जो भी laborers दूसरे जिगों पर जा रहे हैं उन्हें better treatment मिले, और South Africa में गांधी जी भी इसके लिए parallel राई लड़ रहे हैं, economic reforms economic reforms का scenario आप in general जानते हो, हम चाहते थे tax कम किया जाए, बहुत high tax वसूला जाता था, और high taxation, लोगों की life को बेकार कर रहा था, salt tax को abolish करने की बात की जा रही थी, क्योंकि salt एक ऐसा commodity था, जिसका इस्तेमाल सब करते थे, गरीब से गरीब इनसान salt को use करता था, और इंडिया के पास एक बहुत बड़ी coach line है, मतलब salt a freely produce कर सकते हो, और उसके बावजूद salt को पर heavy duty लगाई जाती थी, salt बहुत महंगा हो जाता था, और इसे abolish करने के demand बहुत शुरू से रही, ऐसा नहीं कि गांधी जी ने, नमक सत्याग्रव, salt सत्याग्रव शुरू कर दिया, इसकी बात, moderates बहुत पहले से करते रहे हैं, हम plantation workers की working condition को improve करना चाहते थे, plantation workers को slaves की तरह treat किया जाता था, जो plantation का area होता था, plantation contractor वही पर उनके लिए जुगी जोबड़ी बना दिया करता था, उन्हें वही रहना होता था, और वही काम करना होता था, अगर कोई plantation worker उस plantation field को छोड़ कर जाने की कोशिश करे तो उसको punish किया जाता था, उन्हें contract में रख लिया जाता था, कई बार false contracts होते थे, और उसके बाद वो 3 साल, 5 साल, 10 साल के लिए उन contractors के slave बन जाते थे, जहां पर उन्हें plantation में economic critique of imperialism, हम बात करें economic reforms की, economic reforms में कुछ ऐसे scholars रहे, जैसे ददाभाई नरोजी और R.C. दत, इन लोगों ने carefully जो political economy थे इंडिया की उसको analyze किया, और drain of wealth की theory को produce किया, drain of wealth की theory का मतलब बिलकुल साफ था, मतलब इंडिया से जो पैसे हैं, उनका drain किया जा रहा है पहले क्या होता था, कि इंडिया अच्छे ready-made products का center गवा करता था और इसी लिए इंडिया को sink of precious metal कहा जाता था इंडिया used to be called as sink of precious metals precious metals sink of precious metals इसलिए क्योंकि gold और silver, जिसे आप bullion भी बोलते हो gold और silver, इसके बदले में हम इंडिया से textile और spices का trade करते थे textiles और spices का trade करते थे textile और spices का जो trade होता था वो हम bullion के बदले में करते थे cotton आप फिर से हुगा सकते हो, कप्रया फिर से बना सकते हो spices आप फिर से हुगा सकते हो लेकिन बुलियंस अगर किसी एक दिश से चले जाएं तो चले जाएं जब इंडिया बहुत अच्छा एक्सपोर्ट करता था और खूब सारे पैसे इंडिया में आते थे बिटशर्च जब सुरू में आए तो उन्होंने हमाईसा ट्रेड किया वो हमें बुलियंस देते थे और टेक्स्टाइल और स्पाइसे लेके जाते थे यह टूवेट रेट था इससे इंडिया को फायदा हो रहा था फिर बिटशर्च ने इंडिया में टेरिटोरिल अक्युपेशन सुरू किया और जब उन्होंने टेरिटोरिल अक्युपेशन यहाँ पर सुरू किया तो वो यहाँ के टेरिट्रिस से ही रेवेन्यू कलेक्ट करने लग गये और अब वो जो राव मेटल खरीटते थे वो इंडिया से कलेक्ट किये गए रेवेन्यू से ही खरीटते थे मतलब वो Britain से कुछ भी लेकर नहीं आते थे वो यहाँ पर लोगों को रूल करते थे यहाँ से revenue collect करते थे उसी revenue से वो यहाँ का raw material खरीदते थे उसे लेके Britain में जाते थे Britain में उसे machine में process किया जाता था ready made product इंडिया में आता था उसे बेच कर वो फिर पैसे ही कठा करते थे फिर Britain लेकर जाते थे इस पूरे scenario में आप देख रहे हो कि Britain से इंडिया में कुछ भी नहीं आ रहा सिर्फ इंडिया से बिटयन में चीज़े जा रही है और इसे ही कहा गया drain of wealth यह मना जाता है कि बिश्वास ने 200 सालों में इंडिया से लगभग 35 से 50 ट्रिलियन डॉलर का wealth लूटा It's a huge amount इंडिया की जो overall economy का size है वो 2.85 ट्रिलियन के around है right now और कोई आपकी यहां से 35 से 50 ट्रिलियन डॉलर लूट के लेके जा चुका है आप समझगे कि इंडिया में अगर यह wealth होती तो यह कई गुना multiply हो चुकी होती और इस wealth से इंडिया आज बहुत rich होता लेकि इंडिया सारी wealth इंडिया से लूटी गई है और अगर हम बिट्शोस को looters कहते हैं तो यह looters थे की नहीं थे इसे actually में अच्छी तरीके से explain किया दादा भाई नरोजी और R.C. दतनी अपनी writings में, अपनी किताबों में इन्हों ने यह देखा कि कैसे इंडिया जो एक self-sufficient economy हुआ करती थी इसे एक colonial economy में convert किया गया इंडिया को किसी की ज़रूत ही नहीं थी इंडिया बहुत rarely कुछ import करता था इंडिया ज़रतर चीज़े export करता था हमें strong exporter थे balance of trade में हमेशा हम profit में रहते थे और फिर हमें जान बूच कर deliberately एक import oriented economy में convert किया गया हमारे export को block किया गया, suppress किया गया, खतम किया गया heavy duty लगाके, heavy tax लगाके colonial policies opt करके इस चीज़ को analyze किया इन economist ने ये चाहते थे कि बिश्चौस के against में एक opinion create हो जाए कि इंडिया में जो poverty है उसके लिए बिश्चौस ही responsible है, अकसर वो ये बोला करते थे कि इंडिया एक गरीब देश है, इंडिया कभी से गरीब देश नहीं था, इंडिया को गरीब बनाया गया और ये बात जो कहते थे कि इंडिया एक गरीब देश हैं, इंडिया को गरीब बनाने वाले लोग यही थे, तो ये economist ये common sense create करना चाहते थे, जो ये बोल रहा है न कि इंडिया गरीब गरीब है इंडिया को गरीब बनाने वाले लोग यही है और economic explanation जो आर्सी दत और ददभाई नरोजी ने दिया उसने इंडियन्स की आँखे खोल दी हमारे पास आखड़ी नहीं थे के एक्षिनि में इंडिया की national income क्या है कितना पैसा यहां से हर साल ब्रिटेन जाता है किन-कि मदों में जाता है किन-किन references में जाता है हमें कुछ नहीं पता था हम highly unaware थे क्योंकि ऐसा कोई analysis presented ही नहीं था जब analysis आया तो हमारी आखें खुलना शुरू होती है इन्होंने demand की कि इंडिया को एक independent economy में convert किया जाए और जो इंडिया का capital है उसे misuse ना किया जाए salt tax को abolish किया जाए land revenue को reduce किया जाए military expenditure को कम किया जाए modern industry को इंडिया में expend किया जाए tariff को protect किया जाए और government aid दे ताकि इंडिया की industries भी आगे बढ़ सके जैसे हर government अपनी industries को aid देती है लेकिन वो aid देते थे Britain की industries को इंडिया को क्यों देंगे इंडिया से तो उनको raw material करना था बट इन economist ने economic field में demands को raise करना शुरू किया तो economist ने जो काम किया उसने actually में बिर्शोस के true nature को इंडिया की masses के सामने रखा आसान भासा में कि देखो हो क्या राया आपके साम just have a look what's happening there ठीक है moderates का approach क्या था moderates का approach था constitutional agitation वो prayer, petition और protest के जरीए अपना काम चलाते थे prayer, petition और protest बार पर reminders भेजे जाते थे application letters भेजे जाते थे कि please हमारी ये बात मान लीजिए तो उनका जो mechanism था that was constitutional agitation वो political progress इंडिया में चाहते थे लेकिन orderly manner में वो सरकार के उपर कोई बहुत दबाव नहीं बनाना चाहते थे वो सिर्फ इतना कहना चाहते थे कि सरकार उनकी बात मान ले और उनके against में कोई कारवाई ना हो वो ये चाहते थे मतलब उनके मन में एक भाव था वो कैसे था क्यों था I don't know उन्हें ऐसा लगता था कि Britishos को पता ही नहीं है कि Indians की actually में situation क्या है they are highly unaware about the plight of the Indians when they will be aware about the plights of the individuals of the individuals who are residing in India वो Indians की care करेंगे और वो हमाई problems resolve करेंगे तो moderates को अशा लगता था वो जानते ही नहीं है हमारी हालत क्या है और ये उन्हें बस हमारी हालत बताने की कोशिस करते थे कितने innocent थे नहीं ये लोग मतलब वो लोग जिन्होंने आपकी ये हालत की है उन्हें पता ही नहीं कि आपकी हालत क्या है ये हालत बया कर रहे थे उन्हें सब कुछ पता था कि यहां की हालत क्या है क्योंकि ये हालत उन्होंने ही करी थी still इन्हें ये belief था वो public opinion create करना चाते थे resolution, petition और meetings के थूँ ताकि वो बता सकें कि इन्डियन्स की हलत इस समय कैसी चल रही है वो एक strong public opinion create करके लोगों को educate और unite करना चाते थे और इसके थूँ वो pressurize करना चाते थे persuade करना चाते थे बिट्शोस को कि वो इन्डिया में constitutional reforms करे यहाँ पर देखिए moderates का approach क्या रहा यह अक्सर prayer और petition का साहरा लेते थे कई बार यह constitutional agitation भी करते थे constitutional agitation कोई fears या armed agitation नहीं करते थे सिर्फ agitate करते थे कि देखिए आप ऐसा नहीं करोगे तो ठीक नहीं होगा ठीक है तो इनका जो agitation था यहाँ कि protest का model था वो बहुत moderate था तो prayer, petition and protest यह इनके models थे prayer, petition and protest ठीक है यह British public opinion को मतब जो educated यहाँ पी जो लोगों की situation थी इसको लेकर Britain में public opinion create करना चाहते थे British public को educate करना चाहते थे Indians के pride के बारे में उन्हें लगता था कि Britishers अगर जान जाएंगे न कि इंडिया में क्या जालता है तो इंडियांस के लिए सिंपथी रखेंगे वो अपने parliamentarians को pressurize करेंगे कि इंडियांस के साथ ऐसा मत करो ददभाई नरो जी ने campaign चलाया इंडिया के case के लिए Britain में उन्होंनी इंडिया नेशनल कॉंग्रेस की एक British committee को भी establish किया London में 1889 में 1889 में London में एक committee establish की गई वो INC की committee थी एक और plan बनाया था plan ये था कि Congress का जो next session होगा वो 1892 में हम London में करेंगे हला कि वहाँ पे elections हो रहे थे तो इस session को postpone कर दिया गया ये session postpone हो गया because of the election that was being held there election के वज़े से पोश्पोन किया गया बाद में कभी ये plan फिर से revise नहीं किया गया इन्हें ऐसा लगता था कि Britain के साथ हमाई जो political connections होंगे moderates का ऐसा लगता था कि Britishers का rule इंडिया में बहतर है हमारा जो political connection है Britain के साथ वो Indians के favor में रहेगा और इससे Indians को बहुत ज़्यदा फायदा होगा ये दो किताबे हैं एक है RC रत्ता की The Economic History of India और दूसरी ददभाई नरो जी की Poverty and Un-British Role in India What is this Un-British Role? ददभाई नरो जी और ये लोग बहुत smartly काम करते थे अगर आप Britishos के against में बहुत aggressive बात करोगे तो वो फिर persecution करेंगे suppression करेंगे, आप किताबे published नहीं होने देंगे इस किताब का title देखेंगे तो आप को समझ में आ जाएगा किस किताब को रोकने का कोई करण नहीं है, ये किताब publish होनी चाहिए किस में कहा गया है, poverty and un-British rule in India ये ये बोले ही नहीं रहे हैं, कि British rule अच्छा है कि खराब है ये कह रहे हैं, कि British rule अच्छा है लेकिन इंडिया में British rule नहीं है ददाभाई नरोजी बोलते हैं कि Britain बहुत अच्छा rule करता है Britain में वैसा रूल इंडिया में क्यों नहीं है why this kind of rule is not here in India so in India there is not British rule यहाँ पे क्या है un-British rule है वो जो government इंडिया में रूल कर रही है उसको criticize करते थे और जो rule ब्रेटन में चल रहा है उसको support करते थे और कहते थे कि जो political freedom जो economic policies आप Britain में रन करते हो वहीं इंडिया में करो न हमें कोई दिक्कत ही नहीं है Britain में लोगों को आज़ादी थी यहाँ नहीं थी वहाँ पे एकनोमिक policies बिटन की industry के favor में थी यहाँ पे नहीं थी वो कहते थे जैसे Britain में चलता है वैसे यहाँ करो न हमें आपसे दिक्कत ही नहीं लेकिन आप जो अपनी हाँ करते हो वो हमारे हाँ करते ही नहीं यही करर था कि इनकी किताब बहुत popular हुई और Britishos नहीं भी इस book को check नहीं किया इसे रोका नहीं और publish होने दिया ठीक है Masses को लेकर क्या opinion था moderate phase में Masses का रोल बहुत ही narrow रहा narrow social base रहा और Masses ने कभी भी कोई active role play नहीं किया उनका रोल हमेशा बहुत ही passive रहा moderates के साथ एक दिक्कत ये थी कि वो early phase में Masses में belief नहीं करते थे उन्हें ऐसा नहीं लगता था कि जो लोग हैं वो active participation दिखा सकते हैं limited faith था उनका political sphere में वो चाते थे कि लोग इसके पहले की political sphere में जाएं हमें उन्हें unite करना होगा गांधी जी यही differ करते हैं moderate से गांधी जी यही differ करते हैं moderates को क्या लगता था कि इंडियन्स में चुकी बहुत differences हैं पहले हम इंडियन्स को इकठा करेंगे और उसके बाद हम इनको political agitation का part बनाएंगे गांधी जी क्या बोलते हैं गांधी जी कहते हैं आप इनको पहले unite मत करो आप इने पहले political agitation का part बनाओ unite तो यह अपने आप हो जाएंगे यह unite अपने आप ही हो जाएंगे आप पहले इने उतारो तो मैदान में, लडने के लिए जब लडने के लिए मैदान में उतरेंगे तो सब एक हो जाएंगे और आप ऐसे सोचोगे कि बिना मैदान में उतारे आप एक था कर लोगे तो अब एक था नहीँ ऊंगे डिवाइड़ हैं डिवाइड़ रहेंगे तो moderate को जो misconception था कि चुकि Indian masses united नहीं है इसले इनको पहले unite करने की ज़रूत है इनको पहले politically aware करने की ज़रूत है उसके बाद ही agitation का part बन सकते है गांधी जी यहीं पर differ कर गए गांधी जी ने बोला आप इनको politically agitate मत करो आप इनको unite मत करो आप इन्हें agitation का हिस्सा बनाओ एक बाद agitation का हिस्सा बनेंगे तो यह politically aware भी हो जाएंगे और unite भी और ऐसा हुआ भी तो गांधी जी इस मामले में ज़्यादा intelligent थे अपनी masses को handle करने की capacity को लेकर भीड को जितना बहतर गांधी जी समझते थे इंडिया में शायदी किसी ने समझा हो सायदी किसी ने भीड को उतना बहतर समझा हो mass participation की कमी की वज़े से कभी भी कोई militant political position नहीं hold कर पाये ये लोग ठीक है ये हमेसा soft ही रहे क्योंकि इनके पास कभी mass support था ही नहीं बाद कि नेशनलिस्ट इसी point पर moderate से differ कर गये और कहीं ने कहीं उन्होंने बहतर काम किया अल्री नेशनलिस्ट कुछ ना कर पाए हूँ तब भी उन्होंने एक base तयार कर दिया आने वाले समय में government का attitude क्या रहा moderate को लेकर government का attitude शुरू से ही Congress को लेकर बहुत hostile रहा डफरिन जो शुरू में बहुत ही eagerly बोलता है कि Congress को बना लो डफरिन को एक साल की भीतरी समझ में आ गया कि उससे बहुत बहुत ब्लेंडर हो गया है उसने गलती कर दी है उसे Congress को नहीं बनने देना चाहिए था लेकिन अब तो बात हाथ से निकल चुगी थी अब डफरिन कुछ नहीं कर सकता था उसके बाद बिट्शास नहीं कोसिस ये की कि वो Congress को लिविट कर दे सोशल इशूस तक कि Congress सोशल इशूस तक काम करे और प्रिटकल स्फियर में इंटर्वीन ना करे लेकिन वो ऐसा भी नहीं कर पाए वो Congress को इस बात के लिए भी convince नहीं कर पाए कि Congress के वल सोशल स्फियर में काम करे इसलिए वो Congress को condemn करने लगे और Congress को बहुत ही बुरी तरीके से कई सारे metaphors के साथ humiliate किया जने लगा जैसे कि Congress के जो नेशनलिस्ट थे उन्हें seditious ब्राहमिन्स कहा जाता था उन्हें disloyal बाबू कहा जाता था कि देश्द्रो हैं देश्द्रो ही लोग हैं जो British government के अगेंस्ट में काम कर रहे हैं यह कुछ नहीं बस कुछ moderate level के educated लोग हैं जिसे वो बाबू कहते थे clerical class को आज भी बाबू कहा जाता है यह disloyal हैं, यह loyal भी नहीं है उन्होंने divider tool की policy का इस्तेमाल किया, इंडिया में Congress को बाटने के लिए ट्राइट टू डिवाइड Congress ठीक है, पहले लिए, religion और काश्टने क्रेट के basis पे जो division चल रहा था वो तो चला ही फर्दनोंने moderates और extremist के बीच में भी एक division क्रेट किया, government ने nationalism को चेक करने के लिए बहुत प्रयास किये, although वो successful नहीं हो सके, एक evaluation करते है early nationalist leaders का early nationalist leaders ने एक progressive force के तरह इंडिया में काम किया एक कहावत कहीं जाती है, मैं आपको बताता हूँ बाद में moderates आये, बहुत अक्टिव साबित हुए, उन्होंने सवरेसी movement चलाया, बहुत popular भी हुए, लोगोंने पसंद किया, और उन्होंने mass base create किया, moderates को बहुत कर साइज किया गया कि moderates results stretch नहीं कर पाए, उनके काम करने का तरीका बहुत ही पुरा ना था, गिज़ा पिटा था लेकिन कहावत कहीं जाती है, कि extremist could be extremist, because moderates were moderate extremist extremist बन पाए, क्योंकि moderates moderate थे अगर moderates moderate ना रहे होते, तो congress होती ही नहीं ना congress होती, और नहीं, extremist को कभी extremist बनने का मौका मिलता, किसी ने 20 साल तक शांती से काम किया था, किसी ने I.N.C. का base तयार किया था, तब आप उस base पर जाकर खड़े हो सके, और बोल सके कि अब हम agitation करेंगे, हम all India level पे protest organize करेंगे, क्यों? क्योंकि एक strong congress किसी ने build की थी शांती से, smartly, अंग्रेजियों के खिलाफ, अगर moderates शुरू में ही aggressive हो गए होगे थे, तो Congress को खतम कर दिया जाता, तो यही बात कही जाती है, कि Congress भले ही शुरू में moderate phase में बहतर काम ना कर पाई हो, लेकिन उन्होंने एक progressive force की थारा काम किया, उन्होंने Indians के अंदर एक national awakening create की, उनको यह बटाया, कि आपके enemy common हैं, लेकिन जब बात आएगी, एक common enemy के तो आपको याद रखना होगा, कि अंग्रेज आपके दुश्मन है, और कोई दुश्मन आपका आपस में नहीं है, there is no enemy, आज़े देखे, एक छोटा सा resemblance मैं आपको बताता हूँ, जो कई बार हम समझ नहीं बाते, और इंडिया में जब riots होते हैं, तो उसमें ये element बड़ा missing सा लगता है, मैं आपको छोटी से analogy देता हूँ, ध्यान से समझेगा, आप एक काच का jar लीजिए, just have a jar of glass, जिसमें आप देख सकते हूँ, आप उसमें 100 काली चीटियों को डाल दीजिए, और आप उसमें 100 लाल चीटियों को डाल दीजिए, red ends and black ends, आप 100-100 उनको उस jar में डाल दीजिए, लाल चीटियां काली चीटियों को अपना दुश्मन मानती हैं अक्सर लड़ती हैं लेकिन उस जार में आप उन्हें रख दीजिए वो लड़ेंगी नहीं वो जार की दिवारों पे खूब मजे से टहलेंगी घुमेंगी अराम से उन्हें कहीं कोई दिक्कत नहीं फिर आप उस काँच के जार को उठाइए और ऐसे ऐसे शेक कर दीजिए हिला दीजिए और रख दीजिए अब ये लाल और काली चीटियां आपस में लड़ जाएंगी और इक दूसरे को मारना शुरू कर देंगी क्योंकि हलचल मचेगी लाल चीटियों को लगेगा कि ये हलचल काली चीटियों ने मचाई है और काली चीटियों को लगेगा ये हलचल लाल चीटियों ने मचाई है वो एक दूसरे को मारना काटना शुरू कर देंगी लाल चीटियों को लगेगा कि काली चीटियां उनकी दुश्मन है और काली चीटियों को लगेगा कि लाल चीटियां उनकी दुश्मन है बट दोनों ये नहीं समझ पाएंगे कि दुश्मन उस जार के अंदर नहीं है दुश्मन उस जार से बाहर है जिसने उस जार को हिलाया है यही बात नहीं समझ पाती हैं जो आपस में लड़ती है भारत में जब कर्मिनल राइट्स होते हैं तो वो ऐसे ही होते हैं हिंदू और मुसल्मान कर्मिनल राइट्स में आपस में लड़ने लग जाते हैं लेकिन वो तो यहां हजारों सालों से रह रह रहे हैं एक साथ अभी तो शांती से रह रहे थे कहीं कोई दिक्कत नहीं थी वो बड़े प्यार से और आराम से रह रहे थे without any problem फिरी अचनक से लड़ने क्यों लग गए हिंदों को लग रहा है मुसल्मान उनके दुश्मन है और मुसल्मानों को लग रहा है कि हिंदों उनके दुश्मन है वो ये नहीं समझ पा रहे है दुश्मन बाहर है जिसने जार हिलाया है वो दुश्मन नहीं है क्योंकि वो तो पहले से यहीं थे और प्यार से रह रहे थे किसी ने आके जार को हिला दिया है और अब हिने लगता है कि ये एक दूसरे के दुश्मन है ये जार हिलाने वाले लोग अक्सर या तो political leaders होते हैं या religious leaders होते हैं या फिर कई बार socially influential लोग होते हैं जो इस जार को हिलाते हैं और दो communities को आपस में लडाते हैं जब इस level की political awakening आ जाएगी न इंडिया में communities के भीतर हिंदूस और Muslims के भीतर कि दुश्मन जार के अंदर नहीं जार के बाहर होता है तो इंडिया में communal rights होने बंद हो जाएंगे क्योंकि तब वो ढूरेंगे कि जार हिलाया किसने है वजाए इसके कि वो आपस में लडेंगे यही बात मौडरेट्स ने Indians को सिखाई दुश्मन अंदर नहीं है दुश्मन बाहर है जार वो हिलाते हैं बिटिशोस जहां पे वो अलग कास्ट और क्रीड के लोग जिलिजिन के लोगों को लड़ाते हैं उन्होंने मुसल्मानों का इस्तिमाल किया हिंदूस के अगेंच्ट में एक समय में उन्होंने हिंदूस का इस्तिमाल किया था मुसल्मानों के अगेंच्ट में इन्हें लगता था एक दूसरे के उपोजीशन में है नहीं समझ पाये ये कि दुश्मन बाहर है अंदर नहीं है ये वेकनिंग क्रियेट करने का काम मौडरेर्स ने किया और यही कारण है कि कभी लखना वो पैक्ट हुआ तब ही नॉन कॉपरेशन मौमिंट चला जिसमें हिंदू और मुसल्मान एक साथ आए और उन्हें अंग्रेजों के खिलाफ रडाई लड़ी हलांकि अंग्रेज शायद हमसे ज़्यादा स्मार्ट थे और इसलिए वो पाकिस्तान बना कर जा सके खैर लेकिन अब अगर एजुकेशन इतनी स्प्रेड हो गई है तो लोगों को इतना अवेर होना होगा कि दुश्मन कौन है असल दुश्मन कौन है हमें ये पहचानना आना चाहिए वी नीड टू लन हो इस आर रियल एन्मी ठीक है तो ये इन्होंने अवेकनिंग क्रेट की कि कॉमन एन्मी हमारे बिटिश हैं हम आपस में दुश्मन नहीं है उन्होंने लोगों को पुलिटिकल वर्क के लिए ट्रेन किया मौडरेट आइडियाज की लाइन्स पर ठीक है उन्होंने जो कॉलोनियल रूल का एक्स्पोइटिटिव नेशर था उसे लोगों के सामनी रखा जो अंग्रेसी कहते हैं वट मैंस बाड इन्स थीरी हम यहाँ पर आए हैं लोगों को सिवलाइस करनी बिश्टिशेथ का रूल इंडिया के फेवर में है बिश्टिशे इंडिया को पुलिटिशी करेंगे बिश्टिशेथ इंडिया को favor में कुछ नहीं कर रहे हैं, उनका जो work था वो hard realities को उपर base था वो केवल sentiment या religion के basis पर काम नहीं कर रहे थे, moderates वो realities को analyze करते थे और उसके basis पर अपने arguments frame करते थे उन्होंने एक basic political truth establish किया, वो ये था कि अगर India को rule किया जा रहा है तो वो India के interest में होना चाहिए, अब बिटशर्स का rule इंडिया के interest में नहीं है, तरूल अब बिटशर्स in India is not in interest of India, ये basic truth उन्होंने establish किया, उन्होंने एक base तैयार किया कि आगे चलके mass based national moment create हो सके, हलाकि वो democratic base तैयार नहीं कर पाए उनका base बहुत broad नहीं रहा वो उसमें fail कर गए, लेकि फिर भी जो उन्होंने आधार तैयार किया, उस पे ही आगे चलके जो moments थे, वो tick पाए ये हमने moderate phase के बारे में विस्तार से बात की आईए, अब हम बात करते हैं militant nationalism के phase के बारे में, era of militant nationalism, जो 1905 से 1920 के बीच में रहा तो फिर आईए, जो militant nationalism का phase है, उसे start करते हैं let's begin आपको दिख रहे हैं the angry young man actually में यही थे militant nationalist militant nationalism की जो शुरुआत है, जो beginning है वो, इसके जो elements हैं, अगर आप देखोगे तो practical activity के थोर पे वो तो 1890s में ही शुरू हो गया, लेकिन इन्होंने एक concrete shape लिया 1905 onwards militant nationalism का यह जो group है, इसे हम extremist group के नाम से भी जानते हैं because of their extreme tactics जो नोंने इस्तेमाल की militant nationalism कई बार हम इसे revolutionary activity के साथ confuse करते हैं ऐसा नहीं है, militant nationalism में जो word है militant इसका मतलब होता है aggressive tactics का इस्तेमाल करना not necessarily violent tactics का इस्तेमाल करना आपकी tactics aggressive होंगी वो violent भी हो सकती है non-violent भी हो सकती है तो यहाँ पर जो tactics या इस्तेमाल की गई वो majorly non-violent थी लेकिन aggressive थी, जिसमें bycott, passive resistance sometimes active resistance का भी सहारा लिया गया तो जो टक्निके जो tactics use की जा रहे थी उसी के basis पे इसको militant nationalist activity कहा गया और जो group इस activity को lead कर रहा था, उसे militant nationalist group या फिर extremist group कहा गया, तो दोनों इखी है और यह different है revolutionary activity से, मैं सिर्फ इतना sure करना चाहता हूँ, यहाँ पर जो elements आपको मिलते हैं, वो comparatively younger है, तो सबसे मेरे तो आप यह समझ लीजिए कि जो militant nationalism है that is, is equal to extremism militant nationalism militant nationalism militant nationalism militant nationalism जो है, वो militant nationalism extremism के equivalent है extremism के equivalent है और इसका मतलब revolutionary activity नहीं है revolutionary activity नहीं है यह fundamental के लिए जानते रहिए this is not the meaning militant nationalism में जो सबसे बड़ी गड़़ी हम करते हैं हम इसे revolutionary activity के सांथ confuse कर जाते हैं और फिर हम लाल बाल पाल को confuse कर रहे होते हैं उन revolutionary's के सांथ जो violent means का इस्तेमाल किया अपने purpose को serve करने के लिए या एक symbolic act किया ताकि Britishers को threat किया जा सके दोनों में मिलेंगे revolutionary activity में भी यंगर elements मिलेंगे और militant nationalism में यानि कि extremist group में भी यंगर elements मिलेंगे बहुत senior political leaders थे moderates के group के उनके सांथ इनकी tuning नहीं बैठती थी और उनके काम करने का तरीका prayer, petition and persuasion ये उनको पसल नहीं था और ये लोग इसे political mendicancy के बुला करते थे मतलब राजनीति भिक्षा वृत्ती कि आप लोग जाकर अपनी demands के लिए भीक मांगते हैं और English आपकी सुनते नहीं तो इस बात को लेकर बड़ी नाराजगी रहती थी militant nationalist group का evolution होता है इसके पीछे क्या reasons बंगाल को दो हिस्तों में बाट देगा यह सबसे बड़ा कारण था जो phase चलता है militant nationalism का उसमें दो महत्कुन घटनाएं घटित होती है there were two important factors दो important घटनाएं जो घटित होती है एक तो है बंगाल का partition और दूसरा है स्वादीसीन बाइकॉट moment इन दोनों ही elements को हम detail से discuss करेंगे with the part of this session अब यहां पर देखे यह सबसे बड़ा कारण था यह सबसे बड़ा कारण था militant nationalism के या फिर extremist खेमे के rise का इंडिया में इसके अलामा अगर आप reasons की बात कर रहे हैं तो धिमे धिमे कई सारी leaders evolve हुए जैसे कि बाल गंगातर तिलक और विंदो घोस और विपिंचंदर पाल जिने बाल बाल लाल बाल पाल के नाम से भी पुकारा जाता था लाल फॉर लाला लाजपतराय बाल फॉर बाल गंगातर तिलक और पाल विपिंचंदर पाल और विंदो घोस भी इन सभी लोगों ने लोगों के अंदर masses के अंदर एक sense of self confidence introduce किया ये बोला कि हाँ आप इंडिया के actual resident है इंडिया must be yours इसके पहले द्यान सरस्वती जी ने भी एक बात कह दिय थी that was India for Indians तो कहा जाता है कि nationalism की जो feeling है वो द्यान सरस्वती जी ने अपनी slogan से generate करी थी India for Indians और इसी चीज़ को re inculcate करने का काम इन leaders ने किया तो लोगों के अंदर sense of self respect और confidence आ गया था वो confront करने को तयार थे वो थोड़ा aggressive होने को तयार थे ये भी एक current था ठीक है इसके अलावा जो moderate phase है इसने लोगों को political training दे रही थी अब लोग थोड़ा political issues को लेकर educate हो गए थे अब उन्हें अगर अपनी demands race करनी होती थी तो वो hesitant नहीं होते थे वो बहुत ये frequently अपनी मांगे अंग्रेजों के सामने रख देते थे बिना घबराये education अब increase हो गई थी लोग unemployment, poverty और under development जो भी issues थे उनको लेकर aware थे पहले क्या लगता था उनको कि ये जो कुछ भी हो रहा है that is God's Will अगर crop fail कर गई God's Will famine आ गया God's Will plague आ गया God's Will लेकिन दिमे दिमे उन्हें ये समझ में आने लगा वो aware हो गए कि actually में ये सारी God's Will नहीं है ये bad policies का result है जोकि अंग्रेजों ने ऐसी policies बना रखी है कि अगर famine आ जाता है तो उसे counter करने के लिए कुछ भी नहीं किया जाता plague आ जाये तो उसे सही तरीके से handle नहीं किया जाता जबकि बाखी जगहों पर ये problems आती रहती है और लोगों को लग रहा था कि अगर इतनी ही speed से westernization होता रहा तो ultimately इंडिया का जो culture है वो subordinate कर दिया जाएगा western culture के द्वारा और हम अपनी culture, अपनी identity, अपने religion को खो देंगे इसको लेकर जो डर था इसके रहा कुछ leaders जैसे कि स्वामे विवेकानन, स्वामे दैनन सरसुती, बंकिम चटर जी इन सभी लोगों ने जो masses थे या जो nationalists थे उनको urge किया कि Indian civilization को लेकर आपको pride feel करना चाहिए आपकी civilization बहुत ही rich रही है कोई यहाँ पर आपकर white man's burden theory लेकर आकर यह बोले कि हाँ हम आपको civilize करने आ रहा है तो बेकार की बात है हम already बहुत civilized थे जब यूरोप में लोग पत्ते और पेड की छाल के कपड़े पहना करते थे अपनी body को नीले रंग से color किया करते थे जानवरों से बचने के रिए पेडों पे चड़ जाया करते थे that was the time जब Indian civilization thriving थी हमारा culture rich था हमारी science, technology, medicine advanced level पे था ऐसी civilization को यह नए नवेले civilized territory की लोग, nation की लोग civilized करने आये हैं आप इस पर भरोसा मत करिए believe in your culture, believe in your civilization आप already rich हैं अपनी civilizational values में, अपनी cultural values में आपको किसी से civilization का पढ़ने की जरूत नहीं है जब इन scholars नी इस चीज को inculcate करने की शुरुआत की तो हमारे अंदर भी self confidence आया और अभी समझ में आने लगा कि हम किसी से निचले दरजे के नहीं है और हमारी अपनी identity है further moderates ने काफी लंबे समय तर काफी प्रयास किया उन्हें मिला किया, कुछ भी नहीं देखोट नतिंग 19th century के इंड में अंग्रेज एक कानून लेकर आये भी थे बट उसमें इंडियन के लिए कुछ खास नहीं था that was highly dissatisfactory उनकी जो demands थी, उनकी जो tactics थी prayer, petition, persuasion की वो काम नहीं कर रही थी इसलिए लोग काफी नाराज थे, उन्हें ऐसा लगता था कि इतने बड़ी संस्था का काम क्या है जब वो अंग्रेजों से अपनी एक बात मनवा भी नहीं पाते तो actually मुन की क्या ज़रूरत है यह कुछ reasons तो रहे इंडिया में militant nationalism या फिर extremism के rise के, कुछ और कारण करजन की reactionary policies करजन की जो reactionary policies थी इनका एक बहुत important role रहा और जो उसने administrative measures of किये, उसने इंडिया के लोगों को और dissatisfied बना दिया करजन एक imperialist mindset का person था, जो हमेशा से चाहता था कि वो इंडिया का vice raya बने, कुछ लोगों का सपना होता है ना बच्पन से, और जब उसे इंडिया का vice raya बनने का मौका मिला तो उसने अपने imperialist sentiments को इंडिया में पूरी तरीके से ठोज दिया, उसने वो हर policies opt की, उसको लेकर लोगों के मन में dissatisfaction rise हुआ, वो तो इस limit तक चला गया कि उसने इंडिया को एक nation तक मानने से इंकार कर दिया, उसने बोला इंडिया कोई ना तो nation है और नहीं यहाँ पर कोई nationalist है, और उसने जो administrative measures लिए उसको लेकर तो लोगों में बहुत जादा नाराजगी थी, उसके वो administrative measures वैसे तो उसने कुछ positive काम भी किये ऐसा नहीं कि उसके सारे काम negative ही थे, जैसे उसने monuments को preserve करने का जो काम किया वो commendable था, parallel उसने farmers के लिए काफ़े कुछ किया canals का development किया गया, agricultural loans distribute किये गए यह सारे काम जो उसने farmers के लिए किये वो अच्छे थे, बहतर थे monuments को जो उसने preserve किया, उसको लेकर काफ़े interested रहता था, वो भी noteworthy है लेकिन उसने जो काम किये, जो negatives थे वो इतने ज़ादा थे कि उसके positives शिप जाते है जो उसने negatives किये, तो वो extreme पर गया उसका जो सबसे negative काम था, that was the partition of Bengal, जिसे भरत में एक बहुत बड़ा movement create कर दिया, with the name सौदेशीन बाइकाट लेकिन इसके अलावा, उसने कुछ और भी किया, जो बहुत बढ़िया तो नहीं था, that was Calcutta Corporation Act, Calcutta Corporation Act आप कहें इसे, जो पहले नाम हुआ करता था 1899 मैंने आपको एक बात बहुत शुरू में बताई थी और वो बात क्या थी कि जब भी हम reform मांगते थे, तो क्या बोलते थे, जब हम reform मांगते थे तो हम अमेसा बोलते थे, कि आप elected members की संख्या को बढ़ाईए और nominated members की संख्या को कम करिए हम चाहते थे, कि nominated members की संख्या को कम किया जाए, क्योंकि जो nominate होते हैं, उन्हें government nominate करती है जो elect होते हैं, वो थोड़ा बहुत तो independent या fair हो ही सकते हैं, दूसरा हम हमेसा चाहते हैं कि जो non-official members है जो non-official members है उनकी संख्या को जादा किया जाए और जो official members है, उनकी संख्या को administration में कम किया जाए Indians की demand हमेसा ये रहती है, हम चाहते हैं elected member बढ़ें, nominated कम हो, हम चाहते हैं non-official members बढ़ें, और official कम हो official members company किया Government Officials होते हैं जिनको Legislature में जगे दे दी जाती है या किसी भी Government Body जैसे की Calcutta Corporation में जगे दे दी जाती है उसे Calcutta Corporation Act में ऐसा क्या किया जो हमाई लिए Negative था और इसके लिए करजन को Cut Size किया जाता है ये Fundamentals जाना ज़रूरी है क्योंकि हम चाहते है Elected Members को बढ़ाया जा Hug Prix Reduce कर दिया गया समझ रहे हूँ? अगर Elected Members की संख पढ़ जाएगी हमें आपत्ती होगी की नहीं होगी? ये उसका तरीका था Calcutta Corporation को कंट्रोल करने का दूसरा उसने official members को increase कर दिया यही तो हम नहीं चाहते हैं हम अमेसा चाहते है non-official members increase हूँ जो government official ना हूँ क्योंकि वो government की सुनते है यह fundamentalist जाना ज़रूरी है कि official non-official का मतलब क्या है elected nominated का मतलब क्या है ताकि आपको पता चल चल चके आप समझ सको कि जो measures opt किये जा रहे है वो actually में फाइदे मंद है भी या नहीं है यहाँ पर हमने साब समझ में आ रहा है कि वो बोल रहा है elected members की संख्या को कम कर दो official members की संख्या को बढ़ा दो तो जो हम चाहते हैं उसका उल्टा किया जा रहा है हमें तो दिक्कत होगी उसने ये बोला कि जो English लोग हैं उन्हें ज़्यादा representation दिया जाए Calcutta Corporation Act में और इससे लोग काफी नाराज से Calcutta Corporation Act highly offensive था दूसरा उसने Indian University Act 1904 पास किया जब वो यहाँ पर आया तो उसने इस बात को बिल्कुल माल लिया कि जो इंडिया की Universities हैं वो सेडिसन का सेंटर है यहाँ पर कोई पढ़ाय लिखाई नहीं होती कोई Research नहीं होती और यहाँ पर लोगों को Educate किया जाता है Politically जिसके बाद वो Agitate करते हैं British Government के अगेंस्ट में तो उसने Rally Commission को बनाया 1902 में Rally Spelling मिलती है बट Rally बोलते हैं तो Rally Commission बना 1902 में जो Rally Commission 1902 में बनता है उसकी Recommendation के basis पर Finally उसने 1904 में Indian University Act को पास किया और जो Indian University Act पास किया गया इसने Government के Control को और Tighten कर दिया Universities के उपर जो Control Tighten किया गया उसमें कई सारे मेजर सौप किये गया जो सर्टन फेलोज इन Universities में जाते थे उनकी संख्या को कम कर दिया गया और ये बोल दिया गया कि अभी ने केवल Government ही नॉमिनेट करेगी पहले मेरिट के basis पर Universities उनको ले सकती थी लेकिन अब केवल Government Nominees ही University में फेलो बन सकते थे इसके अलावा जो University की सीनित यानि की Administrative Body होती थी उसमें Government ने एक Veto Avail कर लिया कि मतलब वहाँ पर कोई सीनित मतलब एक Administrative Body हर Government Office में या Government Body में आपको एक Administrative Body में लेगी जो Decisions लेती है इन फेक्ट आपको Private Associations Organizations में भी एक Management Board मिलता है जो Decisions लेता है वैसे University में जो कुछ Members की Body हुआ करती है या हुआ करती थी उसे सीनित कहा जाता था वो Majorly University में क्या कप कैसे होगा उसके लिए Decisions लिया करते थे उनके Decisions के उपर Government ने एक Veto Avail कर लिया कि वहाँ पर जो भी Decisions लिये जाते हैं उसे Government चाहे तो रोक सकती है Under this Act Parallely जो Private Colleges को इन Universities के साथ Affiliate किया जाता था वो पहले काफी आसान था उसे बहुत Tough बना दिया गया Strict बना दिया गया और इसके लावा पांच लाग का Grant देने की भी बात की गई पर रहनम यह वो सारे तरीके थे जिसके जरिए Universities के उपर करजन ने अपना Control टाइटिन किया ताकि Universities जो उसके हिसाब से Center of Sedition हुआ करते थे उन्हें रोका जा सके और इसके लावा उसने Official Secrets Act of 1904 पास किया Official Secrets Act का मतलब यह है कि Something that is Officially Secret Official मतलब Government का Secret कुछ जो Government का Secret है उसे Newspaper में Publish नहीं किया जा सकता That was an attempt to curb the Independence of the Press and Media अगर कुछ भी ऐसा छापा गया जो सरकार के हिसाब से उनका Secret है और तो उसे Illegal माना जाएगा और Publication House को Punish किया जा सकता है यह जो सारे तरीके उसने अपनाए यह तरीके Indians को रास नहीं आ रहे थे और इनसे जो नराजगी बढ़ी उसने जो militant या extremist fraction है इंडिया में उसको जगे दी वो rise कर पाया वो लोगों को बता पाया कि देखो यह हमारे लिए क्या कर रहे हैं और क्या हमें इन्हें काउंटर नहीं करना चाहिए और उन्हें मास सपोर्ट गैलर करना शुरू कर दिया because of the reactionary policies of the karjan because of the reactionary policies of the karjan इसके लामा जो militant school था वो तो धीमे धीमे इमर्ज होने ही लग गया था बहुत पहले से जैसे की राज नरायन बोस, एके दत, औरविंदो घोष, बिफिन चंदरपाल विष्णू, शास्त्री, चिप लुंकर, विबाल गंगा, धरतिला, लाला राच पत्रा है ये लोग पहले से ही active थे इन leaders नहीं जो militant nationalism की feeling थी उसको strong किया जो extremism की feeling थी उसको strong किया इन लोगों ने की role play किया सुराज और उसके जो basic tenets से यानि कि सुराज में क्या होता है हमारे पास self governance होनी जी है शुरू में वैसे unclear था क्या मतलब है बट कुछ fundamentals तो साफ थे हमें सुराज मिलेगा तो हमें कम से कम sense of self governance तो मिलेगा ही मिलेगा हमारे दिमाग में हमें साब Australia और Canada हुआ करते थे जब हम मांगते थे self government हो कि हमें इनके जैसा कुछ चाहिए we want something like this तो हम उसे ही opt करने की कोशिस करते थे पैलली एक trained leadership हमारे पास available थी जिसने स्वदेशी movement और बंगाल के partition के against में agitation को lead किया ये तो कुछ internal reasons रहे जो इंडिया में चल रहा था इंडिया में जो कुछ चल रहा था ये तो एक करण था ही इसके अलावा कुछ बाहर के incidents थे जो इंडिया में हो रही इन activities को fuel कर रहे थे वो कौन से incidents है let's have a look 1968 में उसके onwards industrial development शुरू हुआ जापान में जापाने के Asian countries थी एक common sense डवलप किया था इंडिया में बल्की लगबग हर देश में कि Asian countries industrialized नहीं हो सकती Asian countries technologically advanced नहीं हो सकती Asian countries develop नहीं हो सकती अगर उन्हें technologically advanced होना है उन्हें industrialized होना है उन्हें develop होना है उन्हें किसी European country के ज़रूत पड़ेगी and that's why European countries ने इन देशों को colony बना रखा है जापान बिना किसी European country के help के खुद को बहुत ही तेजी से industrialize कर रहा था जापान ने एक message दिया पूरे Asia को कि आपको खुद को develop करने के लिए खुद को industrialize करने के लिए खुद को modern बनाने के लिए किसी European country के ज़रूत नहीं है और नहीं उनकी colony बनने के ज़रूत है आप ये काम खुद से कर सकते है जापान का industrialization इसने एशिया के सभी देशों को confidence दिया including India हम भी confident होने लगे थे कि क्या जरूरी है क्या कि अंग्रेज यहां पे रहेंगे तो ही हम industrialize होंगे जापान ने खुद से कर लिया हम भी कर लेंगे जापान ने सिर्फ इतना नहीं किया जापान ने उसके बाद जो किया वो कमाल का था जिसके किसी को उम्मीद तक नहीं थी खबर आई रश्या जो बहुत बड़ी imperial power हुआ करता था territorial extension में इतना बड़ा कि उसे हराने की कोई सोच ना सके खबर आई 1905 में कि जापान ने रश्या को हरा दिया है जापान ने रश्या को हरा दिया खबर आई किस ने हरा दिया जापान ने कहा है जापान मैप पे डूरते हैं दिखते हैं ये पूरी दुनिया है इधर है क्या जापान? नहीं नहीं इधर तो नहीं है अच्छा रश्य तो दिखे गए रश्य तो पूरी जैसे आधी धर्ती पर रश्य आधी पर पूरी दुनिया दूरते हैं कहा है जापान? इधर भी जापान नहीं अच्छा अच्छा यहां पे जापान है लेकिन यह तो बहुत छोटा सा है इतने छोटे से जापान ने इतने बड़े रश्या को हरा दिया सर्प्राइजिंग था किसी को भरोसा नहीं हो रहा था किसी एक Eurasian power को एक छोटी से island country हरा रही है जिसको लोगों को map में ढूड़ना पड़ रहा है कि है कहाँ पे यह जापान कौन है यह जिसने रश्या को हरा दिया कौन है यह तब लोगों का दिमाग खटका अच्छा एक छोटी सी Eurasian power इतनी बड़ी imperial power रश्या को हरा सकती है तो हम क्यों इन अंग्रेजों के गुलाम बैठे हैं हमें भी एक रसे वो ना चाहिए हमें भी इनके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए confidence आया हमारे अंदर कि हम भी इनके अगेंज पर प्रटेस्ट करेंगे और इसने militant nationalism की growth को incentivize किया, fuel किया जापान ने जो किया उसकी मदद से इंडिया में extremism का rise हुआ just have a look on the reasons those are not in India but influencing India from outside ये reasons इंडिया में नहीं है लेकिन इंडिया को ये बाहर से influence कर रहे हैं कुछ और करणों पर चर्चा करते हैं जो international level पर हो रहे थे जैसे कि Italy Ethiopians से हर जाता है जैसे कि मैंने कहा कि एक common sense बनाया गया था कि Asian countries बिना Europeans के help के industrialize, modernize और develop नहीं हो सकते वैसे ही ये common sense और create किया गया था that Europeans are invincible Europeans को हराया नहीं जा सकता Europeans पुरी दुनिया में कॉलों नहीं बना सकते हैं Africa, Asia, Latin America Ocenia wherever they want no one can defeat them ये बहुत ताकतवर हैं लेकिन जब इन्होंने Ethiopia के उपर कबजा करने की कोशिस की ये है देखे Africa का map और इस Africa के map में यहाँ पर East Africa में location दिख रही है Ethiopia इसे थोड़ा और बड़ा देखना चाहते हूं आप तो यहाँ पर देखे, ये है बड़ा सा map और यहाँ पर है Ethiopia यहाँ पर है Eritrea थोड़ा सा और बड़ा map देखना चाहें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Ethiopia की location है और जब इसके उपर कबजा करने के कोशिस की इटली ने और यहाँ की local force से जब इटली के साथ लड़ाई लड़ी तो किसी को उमीद नहीं थी कि इटली हार जाएगा लेकिन इटली हार गया surprisingly इटली हार गया और इटली जैसे ही हारा लोगों के मन से ये भ्रहम तूड गया that Europeans are invincible Europeans अजे हैं जिने कोई हरा नहीं सकता ये जो common sense create किया गया था ये तूड गया ये जो भ्रहम ये जो पर्दा निगाहों पे डाला गया था वो हट गया एगर इटियोपिया जैसी एक African country इटली जैसी imperial power को हरा सकती है तो हम क्यों नहीं वाइ नॉट वी हम क्यों नहीं इसने जो sense of confidence दिया उसकी जैसे भी इंडिया में extremism का rise हुआ सिर्फ इतना ही नहीं हम तो इंट्रेक्ट बात कर रहे हैं जापान ने रश्या को हरा दिया इथियोपिया ने इटली को हरा दिया बट्श्व सक्सान पर कुछ हुआ क्या अफ कोर्स हुआ South Africa South Africa में Boyer Wars शड़ गय यहाँ पर 1899 से 1902 के बीच में बॉयर वार्स हुए और बॉयर वार्स में वहाँ की जो लोकल गवर्मेंट्स थी जो बॉयर स्टेट्स थे उनके साथ अंग्रेजों ने लड़ाई लड़ी देखे लोकेशन यह है South Africa South Africa की मैं आपको थोड़ा और बड़ा करते हैं तो Orange Free State और South African Republic इन दोनों ने एक साथ हाथ मिला लिया Actually मैं हुआ क्या था कि यहाँ पर गोल्ड डिपॉजिट्स खोज ले गए और जैसे ही सोने की खोज सोने के डिपॉजिट्स यहाँ पर मिलने शुरू हुए अंग्रेजों का लालच बढ़ गया यहाँ पर खूब सारे European settlers आने लगे उस सोने की लालच में Africa Natural Resources का हब है सोने की लालच में एक एक करके Britishers की संख्या वहाँ पर बढ़ने लगी और इससे Orange Free State और South African Republic को दिक्कत होने लगी क्योंकि अब उन्हें दिख रहा था कि उनके Resources एक्स्प्लाइट हो रहा है तो सोने का चक्कर बाबु भाईया पैसो का नहीं सोने का अंग्रेजों ने सोना लूटने का काम शुरू किया उन्हों डेपॉजिट्स को उकिपाई करना शुरू किया इन्होंने counter करना शुरू किया, बोयर वार्स चुड़े, ये जो बोयर स्टेट्स थे, इन्होंने लाई लड़ी, बोयर का मतलब इन जनर टाडिशनली किसान होता है, बट ये organized states थे, जिन्हें बोयर स्टेट कहा जाता था, मानता हूं कि अंग्रेज बोयर वार्स में जीत गए उन्होंने सौथ अफरिका की कॉलोनी के उपर अपनी hold maintain रखी, लेकिन बोयर वार्स ने, इन states ने कड़ी टक कर दी, और उन्हें बहुत सारे reverses face करने पड़े, बहुत सारे front पर उनकी हार हुई, और जो loss उन्हें हो रहा था, उसकी खबर इंडिया में आ रही थी, अच्छा गांधी जी ने military camps लगाये थे, अपने खर्चे पर और वो British soldiers को help करते थे, with the hope कि अगर वो British soldiers की help करेंगे, तो इससे Indians को concession मिलेगा South Africa में, और यही कारण है कि South Africans कई बार पसंद नहीं करते हैं गांधी जी को, वो गांधी जी को racist और अंग्रेजियों का support करने वाला मानते है अब एक उसमें पहले घटना आई थी, कि वहाँ पर एक university में गांधी जी की मूर्ती यानि की statue था, जिसे वहाँ के students ने तोड़ दिया, क्योंकि उन्हें लगता था, गांधी जी ने कभी उनके लिए कुछ नहीं किया था, गांधी जी के ideas में काफी fluctuation देखने को मिलता है, और बहतर समझा, और इसी करण से उनकी लड़ाई इंडिया में बहुत effective रही, और वो हमें आजादी दिलाने में भी कामयाब रह, बात करेंगे गांधी जी के philosophy के बारे में, बस एक जिक्र हुआ तो बताया मैंने आपको कि बोयर वार्स में गांधी जी ने बिट्शोस के help क इसी लिए South Africans उने पसंद नहीं करते, सभी नहीं कुछ जो उन्हीं बहतर तरीके से नहीं जानते, नहीं समझ पाते, तो यह जो reasons थे international level पे इससे Indians में self confidence आया और यहाँ पर जो sense of nationalism है, militant perspective से, extremist perspective से वो और तेजी से evolve हुआ, सिर्फ इतना ही नहीं, अभी और सुनिये, ठीक ह Now, जो exploitative nature था British rule का वो धीमे-धीमे सामने आने लगा, 1896 और 1900 में बबॉनिक plague के साथ famine आया, एक तो famine उपर से plague, दो हरी मार, अंग्रेजों नहीं इनहें counter करने के लिए, manage करने के लिए कुछ भी नहीं किया, कहा जाता है कि इस atrocity में, इस पूरे scenario में लगभग 10 million लोगों की जान गई, around 1 CR, 1 या एक करोण, 10 million लोगों ने अपनी जान गवाई, इस famine में और बॉबानिक plague में, जो टेकन के रीजन में हुआ, अंग्रेजों नहीं इसे करने के लिए, रोकने के लिए कुछ भी नहीं किया, इंफ्राक्स जोनों ने किया, वो बहुत inhuman था, British Plague Commissioner, Rand, जिसे बाद में, जान से भी मार दिया गया, क्योंकि उसने इस plague को counter करने के लिए, बहुत heterocytic measures off किये, उन्होंने कोशिस की, लेकिन वो बहुत बुरे थे, plague ऐसा था कि एक बार हो जाए, ज्योंकि बबॉनिक plague को बबॉनिक plague इसलिए बोलते हैं, क्योंकि शरीर पे बबूल्स निकलाते हैं, फोडे, फफोले, और एक बार plague हो गया, तो वो एक परसन से दूसरे परसन में फैलता है, और कोई इलाज नहीं है, जिसको हुआ वो मरेग बबॉनिक plague को रोकने का सिर्फ एक तरीका था, isolation, या फिर quarantine, जिस शब्से आप बहुत परिचित हैं, तो जब भी कोई plague का patient होता था, तो उसे ले जाकर एक कमरे में isolate कर दिया जाता था, कोई treatment नहीं दिया जाता था, और वो परसन तरप-तरप के वहां मर जाता था, आपको वियाद होगा कि जब COVID का initial phase था, और लोगों से COVID patients को isolate या quarantine करने के लिए कहा जाता था, तो लोग बड़ा नर्वस होते थे, और कई बार तो लोग अपनी family members को घर में छुपा के रखते थे, बिना ये बताए कि वो COVID की patient है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था, कि जानने के बा इसके आए कुस्तों में पहले ही, बिल्कुल वैसा ही बबॉनिक प्लेग में हो रहा था, यहां तो फिर्बियो hospital में ले जाने के बाद treat किया जाता था, हाँ मानते हैं, facilities थोड़ी weaken हो गई थी because of the over crowding, वहाँ पर तो एक कमरे में छोड़ दिया जाता था, मरने के लिए और बच्चे को उनके family member को बबानिक प्लेग हुआ है, authorities घरों के अंदर घुसके सर्च करती थी, और अकर कोई family member मिल जाता था, तो उसे घसीत कर बाहर लेकर जाया जाता था, एक बीमार आदमी, जो sad मरने वाला है, उसे बहुत ill treat किया जाता था, लोगों से अलग करके ताकि ब मातर तरीका रहा होगा, लेकिन यह बहुत ही inhuman था, रेंड ने जो किया, उसके लिए उसे जान से मारा गया, बात करेंगे revolutionary activities में, इसके बारे में, बट इससे उनका true nature समझ में आ गया, कि उनके लिए यहाँ पे Indians merely animals हैं, जानवर हैं, आपने देखा है bird flu होता है, तो क्या कर कर दिया जाता है, यह जैनवरों के साथ आज भी किया जाता है, बुरा लगता है, एक्शली में यह इंसानों के साथ किया जाता था, यह खुद Britain में कभी नहीं करते, लेकिन इंडिया में करते थे, यह समझ में आता था, कि वो इंडियन को animals की तरह treat करते हैं, और इसको लेक गॉर्मेंट बिटन में ऐसा करती है क्या, नहीं करती, लेकिन इंडिया में ऐसा करते हैं, अगर इंडिया में कोई हमारी सरकार होती तो ऐसा करती, नहीं करती, कोविड हुआ, गॉर्मेंट ने बहुतर treat किया, कोसिस की sympathy किसांचीजों का handle किया गया, कोई foreign government ऐसा treat नहीं करे जो base बना आने वाले समय में इन extremists के लिए, जो बात मैंने आपसे पहले कही थी, extremists were extremists because moderates were moderates, moderates moderate थे, इसलिए extremists, extremists हो पाए, नहीं तो उनके extremists होने के लिए कोई Congress ही नहीं होती, तो उनका भी एक बड़ा role रहा, militant nationalism की growth में, तो यह सारी चीजे तो मैंने आपको बता द partition, जो करजन ने किया, यह सबसे बड़ा करण था, और मैंने आपसे यह भी कहा था, कि militant nationalism के phase में, दो सबसे महतपूर घटना एंगाटी थोई, जो आपको जरूर जाननी चाहिए, और यहांसे questions भी आते हैं, एक तो बंगाल का partition, और दूसरा स्वादेशियन बाइकॉट moment, बंगाल का partition, जो सबसे immediate incident बना, जिसने भारत में पहला mass moment शुरू किया, सौदेशियन बाइकॉट, क्या था यह बंगाल का partition, partition of बंगाल, बंगाल का partition, इसमें हम basically चार बात देखने वाले हैं, introduction, क्यों हुआ partition, क्या किया गया इसमें, result क्या निकला, let's have a look, Lord Karjan ने announce किया, कि 16 October 9005 को बंगाल को दो हिस्सों में divide कर दिया जाएगा, जो बंगाल के दो हिस्से किये जाएंगे, उनमें एक हिस्सा होगा, जिसका नाम रहेगा Eastern Bengal and Assam, इसका नाम था Eastern Bengal and Assam, और जो दूसरा हिस्सा होगा, जो बंगाल का western part होगा, उसका simple सा नाम होगा, ब बंगाल, यहां पे जो light color आपको दिख रहा है, light green color, यह कुछ princely states हैं, जो control में नहीं थे, मतब वो British government administer नहीं करती थी, जैसा कि color denote कर रहा है, जैसा कि color में साफ साफ denote किया गया है, कि जो green color का हिस्सा है, जो east का part है, Eastern Bengal and Assam, यह Muslim majority province के तौर पे create किया गया, वहीं जो western part है, ज यह Hindu majority province के तौर पे convert किया गया, जो Hindu majority province के तौर पे convert किया गया, मतब बंगाल का जो division किया गया, उसके पीछी reason बताया गया कि बंगाल बहुत बड़ा है, लेकिन division जो किया गया वह आपको साफ दिख रहा है, हिंदूस को Muslim से अलग किया गया बंगाल में, तो division में यह तो काम हुआ, बंगाल का partition क्यों हुआ, कुछ basic बाते जान लिजे, फिर reason भी समझे, British government ने announce किया, कि बंगाल का division किया जाएगा 1903 में, in fact इसके 20 साल पहले से यह बात चलती आ रही थी, बंगाल का division administrative reasons से हुआ, यह बात ऐसी नहीं कि करजन ने नहीं करी थी, यह बात तो 20 साल पहले थी, वो उस समय जो British India के total population थी, उसकी one-fourth बंगाल में रहती थी, बंगाल इतना बड़ा था, उसे administer करने में of course problem थी, division के लिए reason भी यही बताया गया, लेकिन division हुआ कैसे था, that was important, तो 1903 में यह हुआ कि बंगाल को divide करेंगे, और partition को finally October 1905 में implement कर दिया गया, moderates ने इसके against में anti-partition campaign शुरू किया, और जो newspaper थे, जो इस पूरे बंगाल के partition को counter करने के लिए publications छाप रहे थे, उनमें prominent थे हितबादी, संजीवनी और बंगाली, हितबादी, संजीवनी और बंगाली यह बहुत यह prominent newspaper थे, जो associated थे partition अब बंगाल से, British officials ने जो official reason बताया वो यह था कि बंगाल की population और area बहुत जादा है, उस समय जो area था, उसके अलामा जो population थी, वो 78 million थी, area तो मैंने आपको बताया, बंगाल, बिहार, उडिसा, आसाम और बंगलादेश, सब मिला कि उस समय का बंगाल था, तो area तो आपको समझ में आ रहा है, और population 78 million, इतनी बड़ी territory को govern करना मुश्किल था, इसलिए नो बला कि हम बंगाल का partition करेंगे, बंगाल का partition अगर administration के basis पे हो रहा था, तो इसमें समस्या नहीं थी, आज भी हमने states को divide किया है, और इतना बड़ा state आज भी administer करने में problem होगी, लिखिन division करने का intention क्या है, that matters, यह official reason बताया गया था, real reason यह था कि बंगाल nationalist activities का center था, because बंगाल prosperous था, बंगाल prosperous था, आपको मैं common सी बात बताता हूँ, किसी भी जिगह पर nationalism तब arise होता है, जब वहां के लोग prosperous हो, आठ, nationalism, यह खाली पेट नहीं develop होता, एक daily wage laborer, जो दिन में 8 घंटे काम करता है, और फिर अपने घर पे पहुंसता है, वो कुछ आलू, प्याज और आटा अपने घर पे ले कर जाएगा, वो पकाएगा खाना और खाकर आराम करेगा ताकि अगले दिन वो फिर से काम कर सके, वो रात को बैठ कर painting नहीं करेगा, वो poetry नहीं लिखेगा, वो science के बारे में नहीं सोचेगा, उसे सोचना है कि कल क्या करना है, कल काम मिलेगा या नहीं मिलेगा, आपने कई सारे जगों प हर तरीके के laborers, और जिन्हें laborers की जरूरत है, वो वहाँ पर जाकर इकठा होते हैं, और negotiate करके उन्हें काम पर लेकर जाते हैं, इस बात की कोई guarantee नहीं होती कि कल उस labor को काम मिलेगा, वो शुराहे पर जाएगा और खड़ा रहेगा, सुबह सात बजे से दस बजे तक, और उ पहले और भी खराब थी, ऐसे laborers आपको बहुत मिलेंगे, जहां पर हर दिन laborers से कठा होते हैं, और काम सब को नहीं मिलता, वो labor, वो मजदूर, जो आज काम करके रात को खाने की विवस्था करके आया है, उसे कल के काम का पता नहीं है, कि कल वो तीन घंटे चुराहे पर करवाना है, उसके अंदर nationalism नहीं arise होगा, इसके बारे में वो सोचेगा, जिसके पास enough income है, जो आराम से बहुत अच्छे से पकवान खाकर, अपने घर के बाहर एक खाट पर लेटेगा, और फिर वो अपने पेट को सहलाते वक देखेगा, कि चांद कितना रोशन है, तारी कि इतना बहतर टिम्टिम आ रहे हैं, क्यों न चांद के उपर एक कविता लिखी जाए, क्योंकि उसका पेट भरा है, वो पोईट्रीज लिख सकता है, वो सोच सकता है कि अंग्रेज इंडिया को कैसे exploit कर रहे हैं, हम इने बाहर निकलना चाहिए, नौफ सेंटर था को कर्ब किया जा सके, मुसल्मानों को उन्होंने पहले से टार्गेट कर रखा था, इन्हें अपने फेवर में लेना है, 1857 का जब रिवोल्ट हुआ तो शुरू में उन्हें ये ब्लेम किया, कि मुसलिम्स ने रिवोलुशन किया है, सरसेद अमत खान जी ने समझाया, नहीं उन्हें नहीं किया है, खेर उन्हें समझाने से फरक नहीं था, लेकिन उन्हें समझ में आ गया कि हिंदूस मेजोरिटी में हैं, वो उनका साथ नहीं देंगे, क्योंकि वो इंसिक्योर नहीं है, मुसलिम्स माइनोरिटी में हैं, वो इंसिक्योर फिल करते हैं, वो अंग्रे जो prominent leaders इस पूरे campaign से associated थे जिन्होंने बंगाल के partition को counter किया, उनमें नाम है सुरेंदरनाथ बनर जी, केके मित्र और पृत्विश चंद्र रे का, PC रे भी आप बोल सकते हो, ये कुछ prominent leader है जो partition आप बंगाल के against में agitate करते हैं, जो agitate करते हैं, ये map है उस समय का, जो दिखाता ह है कि बंगाल किस तरीके से divided बनाया गया, खैर, कैसा था ये division, और क्यों ये ill divided लगता था, क्यों ये समझ में आ रहा था, साफ साफ कि जो उन्होंने किया है, ये administrative division नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जब बंगाल को divide किया गया, तो दो बातों का ध्यान रखा गया, दो बातों का जो बंगाली population थी, वो ज्यादा nationalist activities में active थी, वो पढ़े लिखे थे, educated थे, समझदार थे, ज्यादा enlightened थे, उन्हें divide करना था, बंगाल में बंगालीस को minority बनाया गया, जो western part था, जो division हुआ, उस division में जो western part है ये, इसे नाम दिया गया था बंगाल, और इसे नाम दिया गया था, eastern बंगाल, एंड आसाम, ठीक है, इसके capital बनाये गई थी, ढाका, और इसके capital बनाये गई थी, कलकेटा, कोलका था, ठीक है, तो जो बंगाल का ये region है, यहाँ पे बंगालीस को minority बनाया गया, बंगाली speaking population को, यहाँ पे अंग्रेजों ने minority बना दिया, और minority बनाने के लि रिजल्ट क्या निकला, रिजल्ट ये निकला, कि जो टोटल बंगाल के population थे उस समय, उसमें 37 मिलियन हिंदी और उडिया speaking लोग थे, और केवाल 17 मिलियन बंगाली speaking लोग थे, बंगाल में, बंगाली speaking लोग को minority, तो सबसे पहले तो बंगाली nationalism को reduce करने के लिए, उन्होंने बंगाल में ही बंगाली speaking लोगों को minority किया, ये division ऐसा tactical था, just have a tactical division, अक्सर आपको लगता है कि बंगाल को हिंदू-Muslim के basis पर divide किया था, नहीं नहीं, ये सिर्फ हिंदू-Muslim के basis पर division नहीं था, ये language के basis पर division था, तो ये तो tactical दिख रहा है, दूसरा, उन्होंने, religion के basis पर division क गया, जो western half part था, यानि कि इस सरफ का, उसे हिंदू majority बनाया गया, ठीक है, जहां पे 54 million जो population थी, उसमें 42 million हिंदू थे, मतब इसे हिंदू majority बनाया गया, वही दूसरी ओर, जो eastern half part था, उसे Muslim majority area बनाया गया, टोटल 31 million population में 18 million को मुस्लिम रखा गया, मुस्लिम के संक्या इतनी ज़्यादा नहीं थी, बंगाल में, लेकिन इतना tactical division किया गया, eastern part था, उसे Muslim majority, जो eastern part था, इसे Muslim majority, और जो western part था, इसे Hindu majority बनाया गया, highly tactical division, सबसे पहले तो बंगाली इसको minority में किया गया, और दूसरा, हिंदू और मुस्लिम को divide किया गया, ये था बंगाल का partition, इसके ऊपर कितना ही administrative convenience का नाम दे दिया जाए, दिख रहा है, ये division क्या हुआ है, साफ साफ दिख रहा है ये division, result क्या निकला, मुस्लिम्स को appease करने के लिए, वू करने के लिए, उसने धाका को capital बनाया, और ये भी बोला, कि वहाँ पर एक university establish की जाएगी, ये होगा एक नया Muslim majority province, मुस्लिम्स खुश थे, उन्हें कुश तो मिला, उन्हें मिला एक Muslim majority province, partition के बाद, लेकिन उसने जो revolutionaries थे, उनकी capacity को कम आका, करजन समझ नहीं पाया, कि वो यहीं कर रहा है, इसका result के निकलेगा, उसने सोजा कि वो कुछ भी कर सकता है, कई सारे करान बताया जाते हैं इसके, एक तो administrative convenience, उसने language के basis पे division किया, ताकि बंगाली nationalism को crush किया जा सके, रियल motives की बात करें तो, administrative convenience तो उसका छोड़ दो, government क्या था, एक तो language के basis पे division किया गया, ताकि बंगाली nationalism को crush किया जा सके, language के basis पे division किया, religion के basis पे division किया गया, और वो control tighten करना चाहता था, provinces के उपर, ताकि जो central authority है, वो जैसे चाहे करवा सके, ये तो plan बनाया गया, लेकिन उसने कम आका, nationalist की capacity को, partition के बाद, revolutionary activities बहुत तेज हो गई, even extremist एक नए खेमे का emergence हुआ, जिन्होंने एक revolution छेड़ दिया, एक आंदोलन छेड़ दिया, that was स्वध इसी moment शुरू कर दिया गया, इस पूरे partition ने एक sense of unity create कर दी इंडियन्स के मन में, लोगों को समझ में आने लगा कि वो एक हैं, और यहां कोई बाहर से आया है, जो उनको divide कर रहा है, partition, actually, एक cause create कर देता है, जहां पर nationalists जो काफी लंबे समय से एक मौके की तलास में थे, British government क अगेंस्ट में agitate करने के लिए, वो मौका बंगाल के partition ने दिया, तो बंगाल का partition उसमें nationalist activities के center में एक बड़ा incident बन गया, जिसको basis बना कर भरत में पहला, बड़ा और mass moment शुरू किया गया, और यह जो पहला और बड़ा mass moment शुरू होता है, जो पहला और बड़ा mass moment यह एक mass moment था, जिसमें बंगाल के partition को oppose किया, और धीमे धीमे यह पूरे देश में फैल गया, इसके शुरूआत होई बंगाल के साथ, लेकिन धीमे धीमे यह आगे बढ़ा, स्वदेसी moment को शुरूआत में Congress ने opt नहीं किया, बलकि कुछ independent leaders ने बंगाल के partition के against में इस moment की बाद में जब इसमें स्वदेसी के elements आए, तब यह स्वदेसी moment बना, स्वदेसी के element का मतलब क्या है, कि जो foreign made clothes थे, कपड़े थे, उन्हीं जलाया जाने लगा, और जोर दिया गया स्वदेसी products के उपर, स्वदेसी education के उपर, तो जो स्वदेसी का element इस anti-partition moment में include किया जात होता है, तब यह anti-partition moment बनता है स्वदेसी moment, तो शुरुवात स्वदेसी and bycott moment की होती है, एक anti-partition moment के तौर पर, और इसे कुछ independent leaders ने formally 7 अगस्ट 1905 को एक proclamation के जरी शुरू किया, वो proclamation जो एक resolution के form में आई, कलकेटा टाउन हौल से, यह हुआ कि हम इस partition के against में Pan India लेवल प और जब यह partition 16 अगस 1905 को होता है, तो इंडिया में day of morning, morn, m-o-u-r-n, observe किया गया, morn हम तब करते हैं जब कोई मर जाता है, और हम बहुत दुखी होते हैं, तब हम morn करते हैं, बंगाल के division को वैसे ही दुख वाला scenario माना गया, जैसे किसी की death हो गई हो, सभी लोग दुखी थे, लोगों ने एक दूसरे के हाथों पर राखिया बादी, यह denote करते हुए कि वो एक है, वो अलग-अलग नहीं है, लोगों ने fast रखा, वो बिना किसी चपल के नंगे पाउं, गंगा या कोई भी river जो नजदीक में थी, वहाँ पर गये, उन्होंने वहाँ पर सनान किया, वो नहाए, और प्रोटेस्ट करना शुरू किया, इस दिन, 16 October 1905 को, और इसके बाद प्रोटेस्ट तो पहले शुरू हो गया था, लेकिन ये दिन जो था, उसने उस प्रोटेस्ट को बहुत पॉमिन बना दिया, वंदे मात्रम एक popular slogan बन गया, लोग सड़कों पर वंदे मात से foreign चीजे निकालते थे, ना केवल existing चीजों को जलाया जने लगा, बलकि जो नए प्रोटेस्ट थे, उनको British मेड या European मेड खरीदना भी बंद कर दिया गया, हमने केवल commitment दिखाई कि हम स्वदेसी प्रोटेस्ट को ही खरीदेंगे, क्या regions रहे और कहां पे किसने इसको लीड किया, डेली में सेयद हैदर रजा जी ने इसे लीड किया, और मदरास में चिदंबरम पिल लई, ये कुछ prominent लीडर्स थे, जिन्होंने अलग-अलग प्रोविंसेस में स्वदेसी और बाइकॉट मोविंट को आगे बढ़ाया, यहाँ पर इस image में तीन prominent extremist लीडर्स को आपको याद रखना चाहिए, जानना चाहिए, यहाँ भी बात की गई है कुछ conferences के बारे में और उसने कैसे यहाँ पर impact क्रेट किया उसके बारे में, और जो division हुआ extremist और moderate के बीच में उसके बारे में भी, यहाँ पर समझेए, 95 में बनारस में होता है session, और गोखले जी बन हाँ, अभी Congress नहीं formally इस पूरे agitation को, इस पूरे movement को hold नहीं किया था, moderates और extremists यहाँ पर differ करने लगे, differ करने का जो mean issue था वो यह था क्योंकि extremists चाहते थे कि यह पूरा movement Pan India level पे जाए, और हो सकता है कि इसकी मदस्य में आजादी मिले, वहीं दूसरी और moderates को ऐसा लगता थ था कि इस movement को Pan India level पे ले जाना अभी सही नहीं है, क्योंकि masses outside of Bengal are not as concerned about the partition of Bengal as people are in Bengal itself, जो लोग बंगाल के बाहर हैं, वो बंगाल के partition को लेकर उतना concern नहीं जितना कि बंगाल के लोग हैं, इसलिए बाहर ले जाने का इस movement को को कोई मतलब नहीं, इस बात को लेकर difference रहा, differences बढ अलग होने लगा, समझ भी आने लगा कि कुछ leaders हैं, जिनका opinion अलग है, जिनका काम करने का तरीका अलग है, तो 1905 one verse जो extremist fraction है, वो visible हो गया, काम करने का तरीका अलग, aggressiveness, attitude वो तो पहले से अलग था, लेकिन उनका तरीका अलग visible होने लगा, 1906 में एक बार फिर से विवात खड़ा हुआ, जब session कैलकेटा में हो रहा था, extremist khema अब एक्टिव था, extremist khema ने लीड करना शुरू कर दिया था सुदेशी और वाइकॉट मुवमेंट को, वो ताकतवर condition में थे, वो चाहते थे कि कॉंग्रेस में उनका president हो, उन्हें पता थ या, बलगंगा दरतिलक या लाला लाजबत राय, आप इनमें से किसी एक को Congress का president बनाईए, मौडेर्स परिशान थे, दोनों leaders highly popular थे, इन्हें मना करना मुश्किल लग रहा था, आखिर कौन ऐसा था, जो इन्हें रोक सकता था, वो नहीं चाहते थे कि extremist लोगों को leadership मिले Congress क क्योंकि उसके negative outcomes होते हैं, मौडेर्स ने अपनी और से नाम प्रपोस किया, दादा भाई नौरो जी का, the grand old man of India, highly respectable, कुछ लोग होते हैं जिनको सब respect करते हैं, दादा भाई नौरो जी, जैसे कुछ नाम आप जानते हैं, अधल वहरी वाच पहीजी, opposition के leaders भी उनको बहुत respect देते हैं, rarely उन्हीं नापसंद करने वाला कोई आपको मिलेगा, डॉक्टर एपीजी अबदुलकलाम जी, हमारे former president और बहुत ही premier scientist, इंडिया में मुश्किल से आपको कोई मिलेगा, जो उनसे नफरत करता हो, नहीं मिलेगा, अगर कोई मिलता है तो उसके साथ दिक्कत है, उसका अपना खुद का mental setup ठीक नहीं है, हम कह सकते हैं, कोई नहीं मिलेगा आपको, जो एपीजी अबदुलकलाम को hate करता हो, आपको rarely कोई मिलेगा, जो आटल विहारी वाजपई जी को hate करता हो, यह कुछ ऐसे personalities होती हैं, जिने नफरत करने का मन ही नहीं करेगा आपका, मतल दादभाई नुरोजी को सब respect करते थे, बुजर्ग भी थे, grand old man उन्हें कहा जाता था, शानदार बुढ़ा व्यक्ति, उन्हें आपोस्ट करने का मतलब था कि पाप कर दोगे आप, you'll have a sin, दादभाई नुरोजी का विरूत करोगे, नरक में जाओगे, वो जो कड़ाहा हो उन्हें उसमें तले जाओगे, दादभाई नुरोजी का विरूत करोगे, नहीं, sense of respect बता रहो हूँ आपको, उनका कोई क्या विरूत करेगा, दादभाई नुरोजी को को न पोस करेगा, मौडेर्स ने बाजी जीत ली, मौडेर्स ने बाजी मार ली, उन्होंने अपना ए नुरोजी का विरूत कर सके, दादभाई नुरोजी, 1906 में कैलकटा के सेशन में कॉंग्लेस के प्रेसिडेंट बने, मौडेर्स के लीडर थे, लेकिन उन्होंने इस बात को समझा, कि उन्हें प्रेसिडेंट बनने दिया, एक्ट्रेमिस्ट ने, और अगर ये रेस्पेक्ट, एक्ट्रेमिस्ट ने उनको दी है, और उनके नाम को अपोज नहीं किया गया है, तो उन्हें एक्ट्रेमिस्ट के कुछ डिमांड्स को अकॉमडेट करना होगा, अगर दादा भाई नरोजी की रेस्पेक्ट की, 1906 के कलकेटा सेशन में एक्ट्रेमिस्ट ने, तो दादा भाई नरोजी ने एक्ट्रेमिस्ट की रेस्पेक्ट की, और उनकी डिमांड्स को कॉंग्रेस के रेजलुशन में इंकॉर्परेट किया गया, INC का गोल पहली बार Self-Government या सुराज Declare किया गया सुराज का मतलब clear नहीं था लेकिन कुछ connotations समझ में आ रहा था ये सुराज साथ वैसा ही था जैसे कि Australia या फिर Canada में जो Self-Government दी गई है बिश्चरस के दोरा internally वो खुद को govern करते हैं सुराज का मतलब अलग अलग देखता था सुराज का connotation बाद में clear हुआ जब 1929 के लाहॉर सेशन में पूर सुराज का slogan रेस किया गया इसका मतलब था complete independence और तब समझ में आ गया कि जो पहले वाला सुराज सा that was similar to dominion status अभी तक सुराज का मतलब नहीं clear था और बाद बाद सुराज जो आया वो था complete independence पूर्ण सुराज तब अंतर clear हुआ शुरू में नहीं था तो सुराज word को पहली बार Congress ने officially mention किया बड़ा घबराते थे moderates नाम भी नहीं लेते थे सुराज का लेकिन यहाँ पर officially जो सुराज word है उसका नाम इस्तिमाल किया गया नरो जी ददा भाई नरो जी ने यह नाम वहाँ पर mention किया mention किया ठीक है extremist चाहते थे कि तिलक या लाजपत राय जी को president बनाया जाए हलाकि moderates ने ददा भाई नरो जी का नाम प्रपोस किया को या पत्ती नहीं जताई पैलली स्वडेसी और बाइकॉट का resolution opt किया गया और कहा गया कि जो moment है उसे चलाया जाए और यहाँ पर हम देखते हैं कि एक hand मिल गया extremist को बले ही ददा भाई नरो जी बने थे एक moderate leader, congress के president लेकिन extremist की बास सुनी गई उन्हें थोड़ा sense of confidence आया और उन्होंने स्वडेसी और बाइकॉट मोविंट को रीड करना शुरू किया मास participation बढ़ा और यह नेता बहुत ही popular होने लगे इन्होंने लोगों को रीड करना शुरू किया यह friction एक साल बाद फिर से इमर्ज हुआ 1907 सूरत सूरत का सेशन एक बार फिर से वही सवाल एक्स्ट्रमिस ने बोला प्रेसिडेंट हमारा होगा नाम वही दो फिर से प्रपोस किये गए या तो तिलक या लाला लाजपत राए या तो तिलक या फिर लाला लाजपत राए लाला लाजपत राय जी के नाम के ऊपर मॉडरेर्स ने सिर्य से निगेशन सो कर दिया उन्होंने बिल्कुल निगेट कर दिया उन्होंने बोला कि लाला लाजपत राय जी को तो नहीं बना सकते प्रेसिडेंसी आप चाहे जो कर लो नहीं देंगे उनका नाम नहीं आ सकता एक्स्रमिस्ट बूले तिलक जी को दे दो कोई दिख करने हैं हम तो कहने हैं दो नाम हैं आपको लाला जी नहीं पसंद ना सही तिलक जी को दे दो तिलक जी कम अग्रेसिव है कोई बात नहीं अग्रेसिव तो दोनों थे लेकिन लाला जी जादा अग्रेसिव थे तिलक जी थ कॉंग्रिस में एक रेसिडेंसी का रूल चलता था रूल ओफ रेसिडेंसी क्या बोलता था जिस प्रॉविंस में कॉंग्रिस का सेशन हो रहा है उस प्रॉविंस से कॉंग्रिस का प्रेसिडेंट नहीं होगा अपनी बात फिर से दोहराता हूँ आपके लिए Rule of Presidency जो Congress में चला करता था Presidency के मामले में वो ये था कि जिस प्रॉविंस में Congress का Annual Session हो रहा है उस प्रॉविंस से President नहीं होगा तिलक जी Bombay Presidency से बिलॉंग करते थे सूरत आज गुजरात में है पहले ये Bombay Presidency का पार्ट था फरसे दोराता हूँ तिलक जी Bombay Presidency से बिलॉंग करते थे एक्स्टरमिस के ओर से Candidate कौन है तिलक जी लाला जी का नाम चट गया तिलक जी तिलक जी Bombay Presidency से है सूरत Bombay में था अभी गुजरात में है तब Bombay में था मतलब ये था कि किसी भी तरीके से अगर Congress का सेशन शूरत में लग जाए सूरत में लग जाए तो तिलक जी President नहीं बन सकते नाम अपने आप छड़ जाएगा Moderator ने डिक्लेर कर दिया कि भाई देखो Congress का सेशन लगने वाला है सूरत में और हमारी और से नाम है रासबियारी घोश्ट का ये बनेंगे President जब Extremist को खबर मिली उनको समझ में आगया कि क्या खेल चल रहा है उन्होंने का ये तो साफ साफ छाटने वाली बात है लाला जी का नाम आपने पहले छाट दिया और दिलक जी के नाम के लिए आपने शुरत में सेशन लगा दिया कि बामबे से हैं तो बामबे का कोई परसन बनी नहीं सकता तो लाला जी तिलक जी भी नहीं बन सकते लगिन इस बास से बहुत नाराज हो गए Extremist और उन्होंने Congress से खुद को बाहर कर लिया and that was the blunder क्योंकि Moderates Extremist के activities में एक front runner का का काम किया करते थे वो उन्हें बचाते थे बर्शरस के atrocities से क्योंकि Extremist के उपर हमला करने का मतलब था International Congress के उपर हमला करना बड़ी बात हो जाती लेकिन कुछ leaders जो Congress से बाहर निकल गए हो उन्हें शिकार बनाना आसान था आपने देखा होगा नो हिरन के जुंड में शिकार कौन बनता है जो जुंड से बाहर हो जाता है जो छूड जाता है वो बनता है शिर का शिकार और यहां पर Extremist leaders ग्रुप से बाहर निकल चुके थे उन्होंने अपना शिल्ड अपना protection खो दिया था जो I.N.C. उन्हें दिया करता था और अब वो अंग्रेजियों का शिकार बनने वाले थे अंग्रेज इसी बात का तो इंतजार कर रहे थे वो तो चाहते थे एक division create हो और उस division को create कर दिया गया उस division को create कर दिया गया खैर राजबिहारी घोज बन गया सूरत के session में 2007 में Congress के president और यही पर हुआ सूरत split यही पर होता है सूरत split जहां पे Congress extremist और moderates पे बढ़ जाती है जो session था वो सूरत में हुआ तिलग जी को exclude करने के लिए राजबिहारी घोज जी बन गए Congress के president और 1907 के इसी session में होती है सूरत की split I hope you got it मैं मानता हूँ क्या आप समझ गए होंगे extremist leaders की leadership में क्या developments हुए what were the developments under extremist leadership जो actually में आपको स्वदेसी और bycourt moment में देखने को मिलता है that you can see in Swadisian bycourt moment जो आप स्वदेसी और bycourt moment में देख सकते हो struggle का एक नया form देखने को मिलता है जहां पे foreign goods bycourt किये गए public meeting होगे नाइस की गई और processions किये गए इसके अलावा traditional festivals और मेलास का सहरा लिया गया स्वदेसी प्रोपगेंडा रन करने के लिए इसे तिलग जी ने गनपती महत्सव और शिवाजी festival होगे नाइस किये क्योंकि political gathering allowed नहीं थी political gathering allowed नहीं थी religious gathering हो सकती थी गनपती महत्सव पहले भी मनाया जाता था लेकिन limited scale पर लोग घरों में पड़ोसियों के साथ मिलके मना लेते थे इसे बड़े scale पर हजारों लोगों के भीड़ के साथ मनाया जाने लगा सिवाजी महत्सव, सिवाजी को जो मराठा population है वो अपना pride मानती है, अपना symbol मानती है in fact पूरा देश शत्रपती सिवाजी महराज को अपना hero मानता है छो फ़ल शत्रपती सिवाजी महराज जो लोगों के symbol हुआ करते थे जो hero हुआ करते थे, उन्हें symbolize करते हुए सिवाजी festival यह सिवाजी महुत सो सुरू किया गया और लोगे कथा हुए ये एक religious gathering थी it was not a political gathering शत्रपती सिवाजी महराज को celebrate करना, मतलब एक historical leader को celebrate करना इसका national movement से कुछ खास लेना देना नहीं था लेकिन ये लोगों को gather होने का मौका देता था तो इनका सहरा लिया गया लोगों को एक अठा करने के लिए self-reliance villages का regeneration economic development इस पर focus किया गया सवदेशी का जो program था उसके तहत हमने बंगाल national college establish किया national council of education बंगाल institute of technology बिय टी, ये सब establish किये गए nationalist education देने के लिए क्योंकि जो bycott किया गया तो बोला गया कि अब school, college, law, offices सब छोड़े जाएंगे extremist ने बोला कि अब हम bycott का option opt करेंगे जहां पर bitshaws को bycott किया जाएगा हम resistance शो करेंगे passive resistance हम actively जाके कुछ नहीं करेंगे लेकिन जिसमें हम उन्हें serve करते हैं services देते हैं वो नहीं देंगे तो sense of passive resistance टार्ट किया गया सवदेशी enterprise इंटर्पाइस स्टाइल मिल banks सवदेशी steam navigation company जिसे वियो चिदंबरम पिल्ला ही ने establish किया ताके British navigation companies को challenge किया जा सके यह सब companies profit motive से नहीं लगाई जा रही थी यह companies लगाई जा रही थी nationalist sentiment से influence होकर nationalist sentiment से ओत प्रोथ होकर यह companies लग रही थी cultural impact रविंदनाठ टैगोर के आमार सोनार बांगला में देखने को मिलता है रविंदनाठ टैगोर एक मात्र historical personality जिनके लिखे गए songs दो देशों के national anthem है और इनके songs की कुछ लाइने आपको स्रिलंका के anthem में भी मिल जाएंगी highly revered personality highly revered personality सुमन्य भारती का स्वदेश गीतम इसने लोगों को inspired किया volunteer, cops या समितियां बनाई गी जिन्होंने political consciousness जिनरेट की लोगों तक पहुँचे ये मिले और उन्हें बताया कि स्वदेशी और bycourt का mean agenda क्या है किस लिए nationalist काम कर रहे है और क्या expect किया जाता है masses से कैसा रहा participation students का participation बहुत बड़ी संख्या में रहा बंगाल में, महराश्टा में और सौथ इंडिया में students का क्या है बोल दो पढ़ना नहीं है चलो, protest करना है कोई भी ऐसा काम जिसमें पढ़ना ना हो उसके लावा कुछ भी करना हो तो वो जाते हैं बहुत बड़ी संख्या में आपको national moment में जो भी mass moment होंगे सब का participation उपर नीशी होगा students का नहीं students हमेशा से backbone रहे है और आज भी जब भी कोई बड़ा protest होता है अन्ना अजारे जी का protest आपको याद होगा जो anti-corruption moment चला था उसमें भी देखे students है कितनी बड़ी संख्या में participate किया था students वो पहला section होता है society का जो moment से participate करता है ये डरते नहीं है ना highly active होते है और moment में जाने के बाद पढ़ना भी नहीं पढ़ता है तो ये बढ़िया option होता है चलो moment में Muslims जदातर Muslims ने खुद को अलग रखा इस पूरे सौदेसिन बाइकाट मुवमेंट से Reason being Salimullah जो ढाका के थे वो लीड़ कर रहे थे Muslims को Muslims को actually में बंगाल के partition से फाइदा हुआ था उन्हें एक separate province मिल रहा था एक separate university मिल रही थी उन्हें क्या पढ़ी थी कि वो movement चलाएंगे ऐसे partition के against में जिससे उन्हें एक separate province मिला है वाई विल थे क्यों करेंगे वो तो Muslims का participation न के बराबर रहा Mostly upper और middle class Muslims इसमें participate नहीं करते हैं Muslim Peasantry का support भी नहीं मिला All India Muslim League को finally 30 December 1906 को found किया गया anti-congress front के तौर पे Shimla deputation मिलने जाता है Lord Minto से जहां पर वो जा कि demand करते हैं कि उन्हें एक separate organization चाहिए और उन्हें वो separate organization All India Muslim League के form में मिला All India Muslim League ने उसके बाद काफी actively काम किया 1906 से लेके 1930 तक इन्होंने अपना mass base तयार किया और 1930 के बाद Muslim League एक mass party बन गई जिना जो शुरू में Congress के सांथ associated थे Congress से उनकी ideology deviate करने लग गई और वो एक separate पाकिस्तान के demand पर अड़ने लग गए और उन्होंने ऐसा समझ के All India Muslim League की leadership को अवेल कर लिया जिना की leadership के बाद Muslim League बहुत ताकतवर हो गई और उसने ultimately भारद और पाकिस्तान का बटवारा करवाया तो Muslim League का किस्ता आगे बढ़ा Women ने actively participate किया ये पहली बार था जब women घरों से बाहर निकली अभी तक moderates कभी भी mass participation को encourage नहीं करते थे extremist ने किया, सब को बलाया, सब ओ Women ने जब अपने घरों के कामकाच को छोड़ा और वो सड़कों पे उतरी procession करने के लिए, धरना procession करने के लिए उनके अंदर confidence generate हुआ और उसके बाद आप देखेंगे लगभग हर mass movement में women का participation सिर्फ बढ़ता गया है और गांधिन movement में women participation बहुत high scale का होता था बहुत high level का होता था laborers, बंगाल, पंजाब, तमिल नाडू में laborers ने strike organize की एक कमी रही, एक कमी ये रही कि यहाँ पर mass participation में peasants का participation बहुत कम रहा इस बात को ध्यान रखेगा स्वदेशी और bycott moment में जो peasants का participation है that was very less reason being ये पूरा जो moment था ये urban areas में towns में, cities में confined था तो ये पूरा moment villages तक नहीं पहुँच पाया और peasantry इसके साथ खुद को connect नहीं कर पाई तो peasants का participation बहुत कम रहा ठीक है features क्या रहा इस moment के mass participation रहा, moderate phase के comparison में बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने participate किया, students ने participate किया women ने किया, government officials ने किया lawyers ने किया, peasants का participation कम रहा, limited रहा रहा थोड़ा बहुत, कई सारे prominent muslim leaders भी इसमें participate करते हैं जैसे की, लियाका थुसैन अब्दुल्रसूल इन लोगों ने कई सारी जिगहों पर lead किया इस पूरे movement को, हलांकि जदा तर muslims इससे दूर रहे क्योंकि उन्हें partition से फाइदा हुआ था, ठीक है mass participation का level काफी बढ़िया था लेकिन फिर भी हमने देखा कि ये towns और cities तक ही limited रहा upper और lower middle class तक ही limited रहा सभी लोग इसमें participate नहीं करते हैं, ठीक है government ने क्या किया, government ने repression, conciliation और suppression, तीनों modes opt किये, पांच नए कानून बनाए गए इस पूरी activity को कर्ब करने के लिए, seditious meetings act of 1907 criminal law amendment act 1908 Indian newspaper act 1908 explosive substance act 1908 और India या Indian press act 1910 ये सारे कानून मलाया गया, स्वादेशी और बाइकॉट moment को gradually suppress करने के लिए सरकार बहुत active हो गई और उनने इसे suppress करना शुरू कर दिया seditious meeting act, criminal law amendment act Indian newspaper act, explosive substance act और Indian press act धीमे धीमी ये पूरा moment phase out होने लगा fizzle out होने लगा, खतम होने लगा without any certainty एक एक करके leaders को capture किया गया, jail में डाला गया तिलग जी को try किया गया, और sedition के charges में jail भीज दिया गया manly jail म्यांगमार में टेस के बाहर 6 साल की punishment मिली केसरी में उनकी राइटिंग्स के लिए जहां पे बंगाल revolutionaries ने जो मुझफरपुर में bomb फेका था, उन्होंने उसको support किया था उन्होंने कुछ बाते कह दी थी, जो बुरी लग गई थी उन्होंने कहा था कि लगी कि आप ऐसा बोलके लोगों को encourage कर रहे हैं कि लोग बॉम फेके क्योंकि हम तो सुरास देने वाले नहीं है तो लोग बॉम फेकेंगे बॉम फेकने के लिए encourage कर रहे हो इसके basis पे वो मौका ढूड रहे थे पूरा moment उन्होंने लीड किया था तो निशाने पे तो पहले से थे केसरी में जो उन्होंने लिखा उनका news paper था निशाना बन गए उनको 6 साल की सजा सुना दी गई ठीक है तो तिलक जी eliminate हो गए इसमें से और विंदो घोस, विपिंज जंडरपाल इन लोगों ने politics से खुद को retire कर लिया लाला जी के उपर केस कर दिया गया तो वो लेंडन अपना केस लड़ने चले गया चार important extremist leaders वो एक एक करके इसमें से eliminate कर दिये गए और लीडर्स के eliminate हो जाने के बाद ये पूरा जो nationalist moment था ये कमजोर पड़ गया ये moment कमजोर पड़ गया अंग्रेज़ों को हाला के समझ में आ गया कि उनके लिए मुश्किल है ये moment फानली 1911 में partition को annal कर दिया गया खतम कर दिया गया डेली दर्बार लगा British monarch इंडिया के visit पर आए और जब वो इंडिया की visit पर आए तो उनने समझ में आ गया कि इंडिया में जो revolutionary activism है या activities हैं वो बहुत तेज है इसे counter करना होगा फिर British monarch यहां पर आ रहे थे तो उनसे कुछ तो बुलवाना था न कोई आएगा इतना pumpants हो करके और कुछ देगा भी नहीं तो फिर मतलब क्या निकलता है तो उनसे बुला गया इंसे declaration करवा देंगे कि बंगाल का partition एनल कर रहे हैं तो बंगाल का partition खतम कर दिया गया 1911 में लेकिन बंगाल का partition एनल करते ही Muslims को जो एक separate province मिला था वो बड़े नाराज हो गए उन्होंने का हमको तो एक state मिला था वो भी खतम कर दिया गया तो Muslims बहुत डिसपॉइंट हुए बंगाल के partition को एनल किये जाने से Muslims को खुश करने के लिए Capital को 1911 में डेली भी shift कर दिया गया Kolkata से Kolkata से Capital डेली आ गयी क्यों? क्योंकि डेली हमेशा से Islamic seat का center रहा था डेली सतनस से लेके मुगल पीरिट को लेकर हलागि Muslims उससे खुश होने वाले नहीं थे आपने उनसे पूरा एक Muslim majority province चील लिया और उसके बदले में दिल्ली को Capital बना दिया आप दिल्ली को Capital बनाओ, मदरास को बनाओ, तमिलनाड़ी को बनाओ को क्या करना है, Capital आपके कहीं भी हो, उन्हें क्या फरक पड़ता है उनका तो province आपने ले लिया, तो Muslims उसके बाद नाराज ही रहे और यही कारण है कि बाद में Muslims और मतलब Muslim League और INC, International Congress की बीच में, लगना वो PAC sign होगा उसके पीछे बहुत बड़ा करण था बंगाल के partition का एनल करना, 1911 में, Muslims यहां से नाराज हुए थे अंग्लेजों से, और वो लगभख 10 साल तक नाराज ही रहे थे, और फिर से अंग्लेजों उन्हें अपनी चपेट में ले लिया था, बिहार और उणिसा को बंगाल से सेपरेट कर दिया गया on the name, असाम को भी सेपरेट प्रोविस बनाया गया on the name of language religion की basis पे नहीं अलग किया गया, लेकिन language की basis पे कुछ सिस्टेकार्ट के अलग करके बंगाल को छोटा किया गया, it was actually an administrative division, यह administrative division था जिसकी बात वो 1905 में कर रहे थे, यह उन्होंने पहले किया होता ना, तो इतना बवाली नहीं होता यह administrative division था, यह करते तो किसी को बुरा नहीं लगता, लेकिन उन्होंने यह पिछली बार किया था वो highly tactical था, वो highly tactical था, वो दिख रहा था स्वदेशियों बाइकाट, moment के खतम हो जाने के बाद यह clear था कि जो moderates हैं, उनकी utility अब खतम हो चुकी है उनकी petition और speeches वाली जो politics है, वो पुरानी पढ़ चुकी है और वो काम नहीं कर रही है, that's not working now ठीक है, अब आईए, last में comparison देख लेते हैं एक्स्टमिस्ट वर्सिस मॉडरेट्स की बीश में यह comparison देखेंगे, यह माय सर्शन का last part होगा जहांपर हम दोनों को compare करेंगे, let's have a look मॉडरेट्स, इनका social base जमीदार और upper middle class था जबकि एक्स्टमिस्ट का upper base educated middle class और lower middle class था masses तक पहुँचे था extremist, moderates नहीं इनके ideology, western liberal thoughts और European history पर based थी जबकि रोग Indian history, culture और heritage की बात करते थे इंडिया की history की richness को revive करने की बात करते थे belief, यह England की providential mission को support करते थे इंडिया में और उनके fair play में बहुत belief था, इनको ऐसा लगता था कि Britishers को पता ही नहीं है कि इंडिया में exactly चल क्या रहा है और यहां के लोग कितने परेशान है, ऐसा कोई ब्रहम extremist को नहीं था उनको पता था, यहां जो हो रहा है, वो इन्हों नहीं किया है इनको खुब पता है यहां क्या चल रहा है यह कुछ नहीं करेंगे, इनको कुछ फरक नहीं पड़ता ठीक है, तो यह self-reliance को एक weapon मानते थे domination, domination के against में मतलब हमें खुद क्यों पर dependent रहना होगा इन्हें ऐसा लगता था, moderates को कि British government के साथ जुड़े रहना, उनके पति लॉयल रहना हमारे benefit में है, क्योंकि इससे हम develop हो पाएंगे, modern भाएंगे Middle class intelligents यह इनका area के वल वहीं तक रहा, यह कभी भी masses में believe नहीं कर पाए और उन्हें जोड भी नहीं पाए वहीं दूसरी ओर, जो extremists थे उन्होंने, Britishers के exploitative nature को समझा और यह समझ लिया कि इनके पति लॉयल रहने तो कोई फायदा नहीं है, इन्होंने masses की capacity में believe किया, उनका आवाहन किया उन्हें बुलाया, और एक mass movement create किया, सुदेसीन बाइकॉट के form में, demands की बात करें, तो हमेंसा constitutional reform मांगते थे और self government मांगते थे extremists हमेंसा सुराज मांगते थे सुराज, kind of dominion status, जो connotation था वही methods में, यह हमेंसा constitutional method use करते थे, moderate, prayer, petition and persuasion, triple P जबकि extremists यह extra constitutional methods को भी use करने से कत्राते रही थे जैसे कि bycott या passive resistance contribution की बात करते हैं तो इन्होंने Britishers के imperialism को economic record size किया, theory of wealth of drain की मदद से poverty and unprettish rule in India जो दादा भाई नरो जी जी की writing थे, किताब थी उसकी मदद से पहले ली, constitutional reforms जहां पे इन्होंने 1878 में आम सेक्ट को repeal करवाया 1878 में जो leaders थे उनकी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि यह actually में 1885 के पहले की बात है ठीक है तो जो moderate policies थी, वो work करती थी बाकि इनका majorly काम, इसमें इनका बहुत credit ना भी दिया जाये तो पहले ली, spending education के उपर खर्च, मतब खर्च जादा हो इंडियन के education में, general administrative reforms किये जाये civil rights को बचाया जाये इसके लिए हुने काफी demands raised की यहाँ पे सुराज की demand थी mass moment इन्होंने generate किया national education spread की evolutionary moment रहा इनका एक नए level का mass moment जेनरेट किया cooperative organizations को बनाया और famines में, fund से कठा करके लोगों की मदद की, इन्होंने काफी चंदरपाल और और अरबिंदो घोस यह कुछ बहुत ही prominent extremist leaders है तो यह हमारा पूरा session था जहां पर हमने बहुत कुछ cover कर लिया है we have covered a lot of things with the hope कि आपने moderates और extremist का यह पूरा phase Congress के formation और उसके पहले के political associations के साथ पढ़ा है उमीद करते हैं कि अगर कोई question यहां से आता है तो आप उसे solve करेंगे confident होके, revise ज़रूर करिएगा क्योंकि बिना revision के सब कोछ छोड़ जाएगा multiple revision ज़रूरी है revision करते रहिए और MCQs लगाते रहिए test paper लगाईए, revision करिए, test paper लगाईए, revision करिए यही सर्फ की है prelims crack करने की लगे रहिए, मिलते हैं next session में thank you very much